हेलो बच्चों, मैं हूं अर्जुन, आपका Mathematics मेंटर, और आज के इस क्लास में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बेटा आज हम अपना 10th स्टैंडर्ड का अलजेब्रा का फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं और जिसका नाम तो आपको पता ही होगा, linear equation in two variables. ये जो टॉपिक है इसका बोर्ड एग्जाम के लिए वेटेज है बेटा 12 मार्क्स, मतलब ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो इस टॉपिक में आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं तो वो एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आज के टॉपिक में हम देखेंगे कि इसका इंट्रोडक्शन, मतलब linear equation in two variable क्या होता है, उसकी क्या-क्या कंडीशंस है। देन हम देखेंगे Simultaneous equations क्या होते हैं। देन कुछ मेथड्स है जैसे substitution method, then elimination method and then ASAS method. Linear equation को सॉल्व करने के कुछ मेथड्स है, उनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे और उसके बाद फिर अपना प्रैक्टिस सेट 1.1 खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन में हम देखते हैं बेटा कि linear equation in two variable होता क्या है, इस टाइप के इक्वेशंस को हम linear equation in two variable बोलेंगे, राइट। तो अब देखो मैं आपको एक डेफिनेशन बता देता हूं उसकी कि ऐसा इक्वेशन होना चाहिए जिस इक्वेशन में वेरिएबल का जो पावर है वन होना चाहिए। लीनियर का मतलब क्या होता है, उसका पावर जो है वो वन होना चाहिए। तो अगर पावर वन होता है तो उस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलेंगे, linear equation. बट हमें टू वेरिएबल में चाहिए, तो ऐसा इक्वेशन जहां पे दो वेरिएबल्स हो और वेरिएबल का पावर जो है वो वन ही होना चाहिए कंपलसरी, तो उस टाइप के इक्वेशन को हम क्या बोलते हैं, linear equations in two variables, right. अब कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, तो एग्जांपल से आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। देखो मैं कुछ एग्जांपल्स लिख रहा हूं, जैसे कि यहां पे मैंने लिखा three x plus five y is equals to two, right. अब मैंने जो बताया था वो कंडीशंस हम यहाँ पे एक बार चेक करते हैं। मैंने क्या बोला था फर्स्ट कंडीशन की दो वेरिएबल्स होने चाहिए, है ना? यस, दो वेरिएबल्स तो है, बट वेरिएबल की पावर कितनी होनी चाहिए, वन होनी चाहिए। तो यहां पे देखो x की पावर वन है और y की भी पावर क्या है, वन है, मतलब ये अपने दोनों भी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है। तो क्या मैं इसको linear equation in two variable बोल सकता हूं? बिल्कुल बोल सकते हैं। तो ये linear equation in two variable है। अब एग्जांपल थोड़ा चेंज करते बेटा, अब मैं ऐसा कुछ लेता हूं कि मान लो यहां पे है five x square plus three y is equal to seven, correct. अब देखो सबसे पहली कंडीशन आपको क्या चेक करनी है, दो वेरिएबल। दो वेरिएबल तो दिख रहे हैं सर, बट एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है, यहां पे x देखो, x का जो पावर है वो कितना है, टू है, और हमें कितना चाहिए था, वन चाहिए था। यहां पे टू है, तो इसको हम linear equation बोल सकते क्या? नहीं बोल सकते। यहां पे देखो भले ही y का पावर वन है बट x का पावर तो वन नहीं ना, सारे के सारे जितने भी वेरिएबल्स है उन सबका पावर क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए, तब हम उसको क्या बोलते हैं, linear equation बोलते हैं, राइट। अब यहाँ पे दो वेरिएबल है बट लीनियर नहीं है, इसलिए linear equation in two variable नहीं होगा।
क्लियर? अलग अलग एग्जांपल्स देखते हैं ताकि किसी भी टाइप का अगर इक्वेशन आता है एग्जाम में तो आप गलत नहीं करेंगे उसको, आपका आंसर एकदम सही आना चाहिए। तो बहुत सारे अलग अलग एग्जांपल्स हम देखते हैं, कितनी पॉसिबिलिटीज बन सकते हैं। अब देखो यहाँ पे मैं और एक एग्जांपल लिखता हूं, मान लो यहाँ पे है one by x plus two by y is equal to zero, है ना। अब देख के तो आपको लगेगा कि सर यहाँ पे दो वेरिएबल्स तो है और x और y की जो पावर है वो वन वन ही दिख रही है, बराबर। तो इसको हम linear equation बोल सकते हैं, बट नहीं, ये linear equation नहीं है। क्यों सर? क्योंकि इसको मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करता हूं, इसी को मैं थोड़ा ऐसा लिखता हूं। देखो ये जो वेरिएबल्स है ना बेटा, ये डिनोमिनेटर में नहीं होने चाहिए। हम जनरल फॉर्म देखेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। अभी के लिए बस इतना याद रखो, वेरिएबल्स डिनोमिनेटर में नहीं होने चाहिए। तो इसको अगर हम ऊपर लेके आएंगे तो ये जो x का पावर वन है और यहाँ पे y का पावर वन है, तो ऊपर लेके आएंगे तो पावर क्या होता है, नेगेटिव या फिर उसका साइन अपोजिट होता है। यह प्लस है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, माइनस वन, और ये y का भी पावर क्या हो जाएगा, minus one is equal to zero. तो क्या आप बता सकते हैं अभी कि ये linear equation है या नहीं? तो आप बोलेंगे नहीं है सर। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे पावर देखो ना, माइनस वन माइनस वन दिख रहा है, और हमें क्या चाहिए था, हमें तो प्लस वन चाहिए था, तो ये भी linear equation नहीं है। क्लियर? अब और एक एग्जांपल देखते हैं। जैसे देखो अभी मैंने यहाँ पे लिखा two root x plus y is equals to nine, है ना। अब देखो यहाँ पे दो वेरिएबल्स तो दिख रहे हैं सर, है ना, बट ये x जो है ना वहां पे थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि उसका पावर क्या होगा। तो इसको भी मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करके अगर लिखूंगा तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं बेटा, टू रूट स्क्वायर रूट का मतलब क्या होता है, to the power one by two, right. तो यहां पे जो x है बेटा इसकी पावर हो जाएगी one by two, y as it is और ये नाइन भी एज इट इज, करेक्ट। अब यहां पे x की अगर हम बात करेंगे, x की बात करेंगे तो यहां पे इसकी पावर तो वन बाई टू हो गई, जो कि नहीं चलेगा क्योंकि हमें स्ट्रिक्टली क्या चाहिए, पावर वन चाहिए, तो इसको हम linear equation नहीं बोल सकते, है ना। धीरे धीरे आपको क्लियर हो रहा होगा बेटा कि किस टाइप की इक्वेशंस को हम linear equation बोलेंगे। चलो और एग्जांपल्स देखते हैं ताकि आपका किसी भी टाइप का क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो आप उसको एकदम सही से करके आएंगे, ठीक है। देखो और एग्जांपल्स देखते हैं बेटा। अगर मैंने ऐसा लिखा, मान लो आ, कैसा लिखूं मैं अभी, जैसे root three x minus y is equals to zero, बताओ। अब ये रूट थ्री है तो जो थ्री है वो रूट में है तो उससे डरना नहीं है। तो आप बोलेंगे सर यहां पे भी रूट में था इसलिए linear equation नहीं था, यहां पे भी रूट में दिख रहा है तो ये भी linear equation नहीं होगा क्या? ये linear equation टू वेरिएबल है। क्यों? क्योंकि हमें बस वेरिएबल के पावर को देखना है बेटा, जो नंबर्स है उसका पावर कुछ भी हो सकता है, राइट। हमें बस वेरिएबल के पावर पे फोकस करना है। तो यहां पे x का पावर भी वन है और y का पावर भी वन है, तो इसे मैं linear equation in two variable बोल सकता हूं। क्लियर? और नेक्स्ट एग्जांपल देखो, Five x plus three x y is equals to minus two, correct. अब बताओ मुझे यहाँ पे ये linear equation in two variable है क्या? तो आप बोलेंगे है सर, क्योंकि x का पावर वन है, यहाँ पे भी x का पावर वन है, यहाँ पे भी y का पावर वन है, बराबर। तो ये लीनियर है सर, बट ये लीनियर नहीं है। क्यों सर? क्योंकि यहाँ पे ये जो है बेटा ये एक ही टर्म है। देखो ये थ्री एक्स वाई जो है वो एक ही टर्म है, और टर्म क्या होता है ये तो आपको क्लियर होगा ही, ये तो बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी मुझे, फिर भी बता देता हूं। जैसे देखो यहाँ पे फाइव एक्स है प्लस थ्री एक्स वाई, तो प्लस और माइनस जो है वो टर्म्स को सेपरेट करती है। तो यहां तक जो लिखा है हमने एक टर्म है, ये दूसरी टर्म है, राइट। तो हर एक टर्म में जितने भी वेरिएबल्स होंगे उन सबके पावर का एडिशन करके भी वन ही आना चाहिए, है ना। यहां पे तो दोनों के पावर का एडिशन करेंगे तो वन प्लस वन क्या होगा बेटा, ये तो टू हो जाएगा, और ये तो गड़बड़ है, फिर ये तो नहीं चलता। यहाँ पे कंबाइंड पावर क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी, जो कि अलाउड नहीं है इन linear equations, राइट। तो इस टाइप के इक्वेशन को भी हम linear equation नहीं बोल सकते। क्लियर है ना, क्लियर हो रहा है ना। तो हर एक टर्म की डिग्री क्या होनी चाहिए, डिग्री या फिर उसका पावर का एडिशन करेंगे तो वो वन ही आना चाहिए। अगर वो वन से ज्यादा होता है तो उसे हम लीनियर नहीं बोलेंगे। वन से कम भी नहीं होना चाहिए और वन से ज्यादा भी नहीं होना चाहिए, तो ये भी linear equation नहीं है। और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे देखो मैंने लिखा है यहाँ पे zero point three x plus zero point five y is equals to five. अब बताओ सर ये तो डेसिमल में दिख रहा है, बट मैंने बोला था नंबर को नहीं देखना है बेटा, बस वेरिएबल के ऊपर फोकस करना है। तो वेरिएबल का पावर यहाँ पे वन है, यस सर, यहाँ पे वन है, यस सर, तो इट्स डन कि ये linear equation in two variable है। तो यहाँ पे हम करेंगे राइट, ओके। और कुछ एग्जांपल्स बन सकते हैं क्या? देखो सारे टाइप के एग्जांपल्स कवर हो गए। और एक एग्जांपल मैं यहाँ पे लेता हूं, चलो यहाँ पे और एक ऐसे जनरल एग्जांपल लेता हूं अभी। Three x square plus five x y plus seven z equal to zero. अब आप देख के ही बताएंगे सर ये linear equation तो है ही नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो हाईएस्ट पावर कितना है, टू है, और हमें कितना चाहिए, वन चाहिए। चलो यहाँ पे और एक कुछ तो कर देता हूं मैं, थोड़ा चेंज करता हूं, फिर आपको और एक कॉन्सेप्ट मैं समझा दूंगा। और ये है मान लो three z equal to zero. Clear? ये linear equation तो नहीं है, कंफर्म पक्का हो गया, राइट। बट एक कॉन्सेप्ट को हमें समझने के लिए मैंने एक एग्जांपल लिख दिया। अब देखो, अब आपको यहां तक हमने जितने भी एग्जांपल्स देखे हैं उससे आपको linear equation का डेफिनेशन तो क्लियर होगा। तो linear equation in two variable का डेफिनेशन क्या बनेगा, फिर यहां पे एक बार लिख देता हूं, फिर उसको अच्छे से समझ लेंगे फिर से। देखो डेफिनेशन क्या बनेगा बेटा, डेफिनेशन बनेगा, डेफिनेशन बनेगा an equation, an equation in two variable in which in which degree of each term, in which degree of each term is 1। Clear? अब इस डेफिनेशन को अच्छे से समझो क्या बोल रहे हैं। An equation in two variable, ये तो समझ में आया सर, ऐसा इक्वेशन होना चाहिए जिसमें दो वेरिएबल्स हो। आगे का बताओ, in which degree of each term, क्या बोल रहा है? डिग्री ऑफ ईच टर्म बोल रहा है। डिग्री ऑफ ईच टर्म कितनी होनी चाहिए? डिग्री हर एक टर्म की डिग्री होनी चाहिए 1। अब ये क्या बोल रहा है ये नहीं समझ में आया सर, इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दो। बेटा ये डिग्री जो है ना, इससे डरना नहीं है। डिग्री का मतलब क्या होता है? डिग्री का मतलब होता है highest power of the variable. Degree का मतलब होता है highest power of the variable. अब मैं समझाता हूं इसको एग्जांपल के साथ, ठीक है। हाईएस्ट पावर, डिग्री मतलब होता है बेटा हाईएस्ट पावर, है ना। अब देखो मैंने जो लास्ट एग्जांपल लिखा था, है ना, तो इसमें आप मुझे बता सकते हैं कि इस इक्वेशन में हाईएस्ट पावर, हर एक टर्म में हाईएस्ट पावर कितनी है। तो इस टर्म की अगर मैं बात करूं तो इसकी पावर कितनी बेटा, 2 है, राइट। यहां पे इस टर्म की अगर मैं बात करूं तो इसकी पावर कितनी हो जाएगी, कंबाइंड पावर की बात कर रहा हूं मैं, 1 1 1, तो कितना होगा बेटा, 3 होगा। ओके सर, यहां पे एक ही है तो इसकी पावर 1। तो अब मैंने आपको यह क्वेश्चन पूछा कि इस पूरे इक्वेशन की डिग्री कितनी है, तो आप क्या बताएंगे? डिग्री क्या होता है, हाईएस्ट पावर। तो यहां पे हाईएस्ट पावर कौन है, 3 है। तो इस इक्वेशन की डिग्री क्या हो जाएगी बेटा, 3 हो जाएगी। अब डिग्री वाला कॉन्सेप्ट क्लियर है, है ना। तो अपने linear equation in two variable के डेफिनेशन पे आते हैं। अभी क्या बोल रहा है, an equation in two variable in which degree of each term is 1। तो हर एक टर्म की डिग्री क्या होनी चाहिए, 1 होनी चाहिए। अब जितने भी इक्वेशंस हमारे linear equation थे उसको एक बार फिर से चेक करते हैं। देखो हर एक टर्म की डिग्री, यहाँ पे जो टर्म है इसकी डिग्री 1 है, यहाँ पे डिग्री 1 है, करेक्ट। और कौन सी थी, हाँ ये वाले, यहाँ पे डिग्री देखो, इस टर्म की डिग्री 1 है, इस टर्म की डिग्री 1 है, क्लियर सर। इस टर्म की डिग्री 1 है, इस टर्म की डिग्री 1 है, क्लियर सर। यहां पे गड़बड़ हो रही थी, इस टर्म की डिग्री तो 1 थी, बट यहां पे टोटल ये जो एक्स और वाई इसका एडिशन होगा तो इस टर्म की डिग्री हो जाएगी 2, और इसलिए linear equation नहीं था। अब linear equation in two variable पे किसी भी टाइप का क्वेश्चन आने दो बोर्ड एग्जाम में, आप उसको फोड़ के आओगे, आपका क्वेश्चन कभी गलत होगा ही नहीं। अगर आपने ये स्टार्टिंग से पूरा ध्यान से सुना होगा ना, कोई भी क्वेश्चन उठा के देखो प्रीवियस ईयर का, कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा बेटा। एक्सपीरियंस से मैं एक सारे एग्जांपल्स लिए मैंने, क्योंकि मुझे पता है बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे आते हैं, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन उठा के देखो, सारे कॉन्सेप्ट अगर आपने ध्यान से सुने तो आपका क्वेश्चन गलत होगा ही नहीं। तो अपना इंट्रोडक्शन हो गया कि linear equation in two variable को आइडेंटिफाई कैसे करना है। तो क्या हम इसका जनरल फॉर्म लिख सकते हैं अभी, मतलब जनरल फॉर्म में linear equation कैसा दिखेगा फिर, तो उसको, उसको एक बार डिस्कस करते देखो बेटा।
जनरल फॉर्म, linear equation का जनरल फॉर्म अगर हम देखेंगे तो हमें और क्लियर हो जाएगा कि इसको हम कैसे लिख सकते हैं। तो बेटा यहां पे आपने देखा है ना कि linear equation अगर होगा तो देखो एक, दो और तीन, मुझे यहां पे देखो x दिख रहा है, उसका कोएफिशिएंट दिख रहा है, y का कोएफिशिएंट और एक कांस्टेंट टर्म कुछ तो भी दिख रहा है। X है, y भी है सर, और यहाँ पे जीरो मतलब कांस्टेंट भी बोल सकते हैं। यहाँ पे भी सर x का कोएफिशिएंट कुछ तो है, y का भी है और एक कांस्टेंट है। मतलब तीन चीजें यहाँ पे कंपलसरी, क्या कि x होना चाहिए, y होना चाहिए और एक आधा कांस्टेंट होना चाहिए, है ना। तो उससे हमारा क्या बनता है, linear equation in two variable बनता है। तो इसको हम पूरे जो कॉन्सेप्ट जो पढ़ा है हमने linear equation का, उसको हम जनरलाइज कर सकते हैं और जनरलाइज करके हम ऐसे लिखेंगे इसको। देखो जनरल फॉर्म में linear equation in two variable आपको ऐसा दिखेगा, a x plus b y plus c is equal to zero. ये वाला c आप राइट साइड में भी लिख सकते हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ता है। बस आपको तीन टर्म्स चाहिए, x के साथ कुछ तो होना चाहिए, नहीं लिखा तो वन होता है, y की, y की टर्म होनी चाहिए और कांस्टेंट होना चाहिए। These are the three terms in a linear equation in two variable. अब यहाँ पे एबीसी क्या होता है सर? ये जो एबीसी है, इस a b and c are real numbers. अब रियल नंबर्स तो आपको पता होगा, रियल नंबर मतलब कोई भी नंबर जो एग्जिस्ट होता है, है ना, जो एग्जिस्ट होता है वो कोई भी नंबर वहां पे चलेगा, चाहे वो रूट में हो, चाहे वो फ्रैक्शन में हो, चाहे वो डेसिमल में हो, किसी भी टाइप का नंबर हो सकता है ए, बी और सी। बट यहां पे और एक इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है कि ए जीरो नहीं होना चाहिए और बी भी जीरो नहीं होना चाहिए। क्यों सर? आपने तो बोला था कि रियल नंबर चाहिए। बेटा हम देखते हैं कि ए और बी जीरो होता है तो क्या फर्क पड़ता है। ए को जीरो अगर करेंगे बेटा तो एक्स गायब हो जाएगा, तो क्या ये linear equation in two variable रहेगा? नहीं, यहां पे तो एक ही वेरिएबल होगा, हो जाएगा ना फिर, तो ये दो वेरिएबल में नहीं रहेगा। अगर यहां पे b को हम जीरो करते हैं तो ये बचेगा a x plus c equal to zero, फिर भी एक ही इक्वेशन है। तो अगर हमें दोनों, सॉरी, फिर भी एक ही वेरिएबल है, अगर हमें दोनों भी वेरिएबल को जिंदा रखना है तो a और b कभी जीरो नहीं हो सकते। क्लियर? तो अब linear equation का इंट्रोडक्शन, हमने अलग-अलग टाइप के इक्वेशंस देखे, उसके बाद हमने उसका जनरल फॉर्म भी स्टडी किया है। तो I think अभी आपको linear equation in two variable का मीनिंग एकदम क्लियर है। तो अब देखते हैं इसके ऊपर क्वेश्चंस कैसे आते हैं एग्जाम में, ताकि हमें समझ में आएगा कि हमारे कॉन्सेप्ट्स कितने क्लियर हुए हैं। तो ये वाला क्वेश्चन देखो, the general form of a linear equation in two variable is. अब सबका आंसर एकदम करेक्ट आना चाहिए, लगे तो थोड़ा सा वीडियो पॉज करो और आप इसका आंसर बताओ क्या है, और देखना है बाद में कि आपका आंसर करेक्ट आया कि नहीं, और कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो फर्स्ट क्वेश्चन था इसका आंसर आपका करेक्ट आया कि नहीं। ठीक है, देखो बेटा, तो जनरल फॉर्म पूछा है यार, जनरल फॉर्म तो अभी अभी डिस्कस किया हमने, इस कॉर्नर में लास्ट स्लाइड में डिस्कस किया था। तो क्या था वो सर, उसमें x की टर्म होनी चाहिए, y की टर्म होनी चाहिए और कांस्टेंट होना चाहिए। कहां पे दिख रहा है? X की टर्म है बट y की नहीं, कैंसिल। X की है, y की है, कांस्टेंट है, ये हो सकता है। X की है, y, y की तो है ही नहीं, और वैसे भी यहाँ पे x का पावर टू है, वो नहीं चलता, तो ये भी नहीं हो सकता। यहाँ पे नन ऑफ this दिया यार, तो यही हमारा linear equation in two variable का जनरल फॉर्म है, जहां पे ax plus by equal to c है। मैंने बोला था c को आप राइट साइड में भी लिख सकते हैं, फर्क नहीं पड़ता, ठीक है बेटा। तो this is the correct answer option B. चलो आगे बढ़ते बेटा। अब ये क्वेश्चन देखो, which is not a linear equation in two variable. अब इसमें से कौन सा linear equation in two variable नहीं है? आपको क्वेश्चन नेगेटिव पूछा है, थोड़ा सा केयरफुल रहना है, नहीं तो क्या होता है ना, कभी कभी नॉट की तरफ ध्यान ही नहीं जाता है और हम फटाक से टिक कर देते हैं, हाँ ये है भाई, ऐसे तो तीन ऑप्शन करेक्ट होंगे फिर, <laughs> है ना। देखो ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट होगा, ये भी करेक्ट होगा, ये तीनों भी linear equation in two variable है। बट आपको क्या पूछा था कि कौन सा नहीं है, तो कौन सा नहीं होगा, ये नहीं होगा। देखो अभी मैंने जितने भी एग्जांपल्स दिए थे उसमें से मैंने ऐसा वाला भी एग्जांपल दिया था, बराबर। यहाँ पे x और y दोनों भी आ रहे हैं एक ही टर्म में, तो दोनों के पावर को अगर हम कंबाइन करेंगे तो इसका कंबाइन पावर क्या होगा बेटा, टू होगा। तो क्या अब ये linear equation रहा? नहीं रहा, तो इसका मतलब यहाँ पे यही linear equation in two variable नहीं है, बाकी तीनों भी है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी। समझते हैं, समझते ना? हाँ चलो आगे बढ़ते बेटा। Linear equation in two variable का मीनिंग समझ में आया, पूरा एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब हम इसको सॉल्व भी तो करेंगे, है ना। Linear equation हम पढ़ रहे हैं तो सॉल्व करेंगे ना। सॉल्व करना मतलब क्या होता है, वहां पे जो वेरिएबल्स दिख रहे हैं एक्स और वाई, इनके वैल्यूज क्या है वो भी तो हमें देखना पड़ेगा, बराबर ना। क्योंकि एक्स और वाई तो वेरिएबल है, तो उनके वैल्यूज क्या आते हैं उसी को हम बोलते हैं सोल्यूशन। तो सोल्यूशन का मतलब क्लियर है कि किसी भी इक्वेशन में जो वेरिएबल्स होते हैं उनकी वैल्यू फाइंड आउट करना मतलब होता है सोल्यूशन। तो देखते हैं एक आधी इक्वेशन लेके कि क्या उसका सोल्यूशन आता है। जैसे कि मैं एक इक्वेशन ले रहा हूं बेटा, x plus y equals to five. अब मुझे आप बताओ यहां पे x और y की क्या वैल्यू ले लूं मैं ताकि मुझे आंसर में फाइव मिलेगा। तो आप में से कुछ लोग बोलेंगे सर बहुत सिंपल है, x की वैल्यू टू ले लो, y की वैल्यू थ्री ले लो, आंसर फाइव मिलेगा। करेक्ट है बेटा, बट मैं ऐसा भी तो ले सकता था, x की वैल्यू थ्री और y की वैल्यू टू, फिर भी फाइव आ रहा है। फिर दूसरा कोई स्टूडेंट बोलेगा नहीं सर वन ले लो ना, वन और फोर ये भी बराबर है बेटा, इसको उल्टा करेंगे तो वो भी बराबर है। अब एक आधा होशियार होगा तो वो बताएगा सर नहीं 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 ऐसा नहीं, सिक्स ले लो सर और माइनस वन ले लो, दोनों का एडिशन करके देखो फाइव आएगा, एकदम करेक्ट है बेटा। तो ऐसे तो यार इनफाइनाइट आंसर्स आएंगे, बराबर है, ऐसे इनफाइनाइट आंसर्स आएंगे। एक्स और वाई के जो वैल्यूज है ऐसे बहुत सारे आ सकते हैं यार, इसका कोई लिमिट ही नहीं है। तो यहाँ पे हमें जो सॉल्यूशंस मिल रहे हैं ना वो इनफाइनाइट मिल रहे हैं, ओ हो हो, अब क्या करें, सॉल्यूशंस तो इनफाइनाइट मिल रहे। ये इनफाइनाइट सॉल्यूशंस क्यों मिल रहे हैं आपको पता है? क्योंकि हमारे पास है linear equation in two variable, बराबर, और एक ही इक्वेशन है, एक ही इक्वेशन है जिसमें दो वेरिएबल्स है। तो अगर एक ही इक्वेशन होगा जिसमें दो वेरिएबल्स है तो उसके सॉल्यूशन तो इनफाइनाइट ही मिलेंगे हमेशा, ठीक है। तो अब क्या करें फिर, अगर मुझे कोई यूनिक सॉल्यूशन चाहिए, एक ही सॉल्यूशन चाहिए, तो मैं क्या करूं? तो सिंपल है, आपको क्या करना पड़ेगा, ऐसा ही linear equation in two variable और एक कंसिडर करना पड़ेगा, और एक linear equation in two variable लेना पड़ेगा, राइट। मतलब आपको एट ए टाइम दो linear equations चाहिए जो कि दो वेरिएबल्स में रहेंगे, और उसी को हम क्या बोलते हैं फिर, Simultaneous equations, ठीक है। तो Simultaneous इक्वेशन का मीनिंग क्या होता है बेटा, कि considering two linear equations in two variable at the same time. यहां पे हम टू वेरिएबल की बात कर रहे हैं, तो इसका डेफिनेशन तो अभी हमको क्लियर है सर कि Simultaneous इक्वेशन का मतलब क्या होता है, एकदम एकदम क्लियर हो गया। यहां पे लिख के देता हूं बेटा, देखो Simultaneous इक्वेशन का मीनिंग क्या होता है। साइमल्टेनियस मतलब considering, considering two equations, considering two equations in general मैं डेफिनेशन दे रहा हूं, consider, uh, considering two equations at the same time. हाँ, टू इक्वेशंस को अगर एट ए टाइम कंसीडर करते हैं हम, considering two equation at a time, at a time लिखो, तो फिर हमें, तो फिर हम उन दोनों इक्वेशन को कंबाइनली क्या बोलते हैं बेटा, Simultaneous equations, बराबर। और ये क्यों जरूरी है, क्योंकि हमें यूनिक सॉल्यूशन चाहिए। अगर हम एक ही इक्वेशन कंसीडर करते हैं जो कि दो वेरिएबल में है तो उसके आंसर तो इनफाइनाइट मिलने वाले, हमने देखा है, बराबर। तो अब हमें दो इक्वेशंस को कंसीडर करना है, तो मैं यहाँ पे दो इक्वेशंस कंसीडर करो, कोई भी दो इक्वेशंस ले लो बेटा, जैसे x plus y is equal to five और दूसरा इक्वेशन मैंने ले लिया x minus y is equal to seven, right. अब दो इक्वेशंस मैंने ले लिए, तो सर आप बोले थे कि दो इक्वेशंस अगर लेंगे तो यूनिक सॉल्यूशन मिलता है, तो बताओ यूनिक सॉल्यूशन क्या आएगा फिर इसका। तो क्या करेंगे बेटा, सिंपल है, यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे, प्लस, क्योंकि ये तो कैंसिल हो जाएगा। X और x will be two x और five plus seven is twelve, तो x इज इक्वल टू क्या आएगा बेटा, x will be equal to six होगा, x will be equal to six आएगा। ओके सर, x अगर सिक्स है तो y भी इजीली फाइंड आउट कर सकते बेटा, है ना। देखो x plus y is equal to कितना है, बराबर किया ना मैंने, हाँ बराबर तो किया ऐसा लग रहा है मुझे, ठीक है बराबर है। देखो x अगर सिक्स होगा तो y कितना आएगा बेटा, यहाँ पे पुट करो फर्स्ट इक्वेशन में, किसी भी इक्वेशन में पुट करके आप आंसर निकाल सकते हैं। देखो x की जगह पे मैं सिक्स कंसिडर कर रहा हूं तो यहाँ पे तो माइनस वन ही होना चाहिए, तभी मेरा सिक्स माइनस वन आंसर क्या आएगा, फाइव। क्या यही यहाँ पे सेटिस्फाई कर रहा है क्या? उल्टा लिख दिया मैंने, उल्टा लिख दिया। X की जगह पे क्या करेंगे बेटा, x की जगह पे सिक्स तो y की जगह पे माइनस वन आना चाहिए, तो six plus of minus one five आएगा। ये यहाँ पे भी सेटिस्फाई कर रहा है क्या? यस कर रहा है। ये सिक्स और ये माइनस माइनस प्लस, तो ये हो जाएगा सेवन। तो हमें y की भी वैल्यू मिल गई सर। Y की वैल्यू क्या आई बेटा फिर, माइनस वन, तो हमें हमारा आंसर मिल गया। देखो यूनिक सॉल्यूशन मिल गया ना, x is equal to six और ये देखो ये वाला सॉल्यूशन मिल गया ना। ऐसे बहुत सारे सॉल्यूशंस आ रहे थे, बट हमें तो यूनिक सॉल्यूशन चाहिए था, तो हमें वो सॉल्यूशन मिल गया है ना। इस टाइप के जो दो हमने, इसको तो नहीं बोल सकते क्योंकि इक्वेशंस अलग है, तो सिक्स और माइनस वन हमें इन दो Simultaneous equations का आंसर मिल गया, मतलब सॉल्यूशन मिल गया। एकदम क्लियर सबको, एकदम क्लियर है ना। Simultaneous equation का मीनिंग आपको क्लियर है। तो बेटा अब ये जो linear equations है, Simultaneous linear equation जो है, इनको सॉल्व करने के कौन कौन से मेथड्स है, तो इनको सॉल्व करने के लिए अपने पास वैसे तो नाइन्थ स्टैंडर्ड में हमने Substitution method देखी थी, अगर आपको याद आ रहा होगा तो। अगर आपको आता भी नहीं, अभी आप भूल गए होंगे या फिर आपका नाइन्थ में नहीं हुआ था, टेंशन नहीं लेना है, मैं एकदम जीरो लेवल से ले रहा हूं, आपको Substitution method पता ही नहीं है ऐसा मैं कंसिडर करके चल रहा हूं, ठीक है। उसके बाद हमने एलिमिनेशन भी देखा था नाइन्थ स्टैंडर्ड में, तो बस 10th स्टैंडर्ड में और दो मेथड्स ऐड हो जाएंगी, ये तो पढ़ना ही है, और दो मेथड्स पढ़ने, कौन से? क्रैमर्स रूल पढ़ना है, मतलब डिटर्मिनेंट मेथड बोलते हैं उसको, और दूसरा है ग्राफिकल मेथड, बस यही दो मेथड्स एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो चलो अब हम फर्स्ट मेथड की तरफ जाते हैं बेटा। आ, उसके पहले क्वेश्चन देखो, select pair of simultaneous equations from the following. अब यहां से आप Simultaneous equation का पेयर मुझे बताओ, क्या वन और टू Simultaneous equation का पेयर बोल सकते हैं हम? बोल सकते हैं क्या? यहां पे और एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा आपका भी। वन और टू को मैं Simultaneous equation नहीं बोल सकता, क्यों सर ऐसा है ना, इसमें भी दो वेरिएबल उसमें भी दो वेरिएबल, बट बेटा यहाँ पे वेरिएबल एक्स और वाई है, यहाँ पे एक्स और जेड है, नहीं चलेगा, वेरिएबल्स तो सेम चाहिए ना दोनों इक्वेशन में, नहीं तो सॉल्व कैसे करेंगे उसको, तो वेरिएबल सेम चाहिए बेटा। तो ठीक है, एक्स वाई जैसा कोई है क्या? नहीं है, तो ये किसी के साथ पेयर नहीं बना सकता यहाँ पे, है ना। एक्स जेड जैसे है क्या? हाँ, एक्स और जेड है, तो ये दोनों का एक Simultaneous equation हम बना सकते हैं, ठीक है।
तो और देखते हैं वाई जेड, वाई जेड तो कहीं पे भी नहीं है, तो हमें आंसर मिल गया, ये दोनों मिलके Simultaneous linear equations बना सकते हैं, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा फिर, वन टू तो नहीं होगा, हमारा आंसर है टू एंड फोर, तो option D is the right answer. तो यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट समझना था वो क्या है कि भले ही दो linear equation in two variable given है, बट दोनों में वेरिएबल सेम होनी चाहिए, तभी वो Simultaneous equations बोले जा सकते हैं। क्लियर एकदम? आगे बढ़ते हैं। अब आता है हमारा इंटरेस्टिंग पार्ट कि हमें समझना है Substitution method क्या होता है और Substitution method से हम किसी linear equation को सॉल्व कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको समझने के लिए मैं एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं, बहुत सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं। देखो x plus y is equal to five, इसको दे दो इक्वेशन नंबर वन, पूरा अच्छे से समझना है बेटा। और दूसरा इक्वेशन मैं दे रहा हूं यहां पे two x plus three y equals to seven, equation number two, है ना। एकदम ग्राउंड लेवल से, जीरो लेवल से हम Substitution method पढ़ेंगे। चलो अब क्या करना है, जो भी गिवन इक्वेशन है उनको नंबरिंग करो, इक्वेशन वन इक्वेशन टू, इतना काम तो हमने कर दिया। फिर नेक्स्ट स्टेप क्या करनी है, इसके बाद आपको क्या करना है, ऐसा एक इक्वेशन कंसीडर करो दोनों में से जो आपको सिंपल लगता है, ठीक है। अब दोनों में से कौन सा इक्वेशन मैं कंसिडर करूं, मैं तो फर्स्ट ही करूंगा भाई, मुझे तो फर्स्ट सिंपल लग रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं ना, मतलब इसका कोएफिशिएंट वन है, तो मैं फर्स्ट को ही कंसिडर कर रहा हूं, ठीक है। तो आपको एक इक्वेशन तो कंसिडर करना है। तो मैं यहां पे लिखता हूं फिर equation one can be written as, और उसको हम थोड़ा सा मॉडिफाई करके लिखेंगे फिर equation one can be written as, equation one को कैसे लिखना है अभी, एक वेरिएबल के फॉर्म में लिखना है। मतलब क्या सर, या तो आप उसको लिखो x इक्वल्स टू समथिंग या फिर y इक्वल्स टू समथिंग, मतलब एक ही वेरिएबल आपको लेफ्ट साइड में रखना है, बाकी सब राइट साइड में भेज देना है, है ना। आप x को भी रख सकते हैं, y को भी रख सकते हैं, वो आपकी चॉइस है, बराबर। तो मैं तो x को ही रखूंगा भाई, है ना, मुझे तो x ही पसंद है, मैं x को रखता हूं। तो यहां पे आएगा बेटा x इज इक्वल्स टू क्या होगा, फाइव माइनस वाई, तो ये हो जाएगा बेटा फाइव माइनस वाई, और तुरंत इसको देना है इक्वेशन नंबर थ्री, दे दिया। सबसे पहले हमने दोनों इक्वेशन को नंबरिंग दे दिया, उसमें से एक कंसिडर किया और उसको थोड़ा रीअरेंज कर दिया, तो वहां से हमने x इक्वल टू की वैल्यू फाइंड आउट करके रख दी, यहां तक हो गया। अब क्या करें सर, अब क्या करना है आपको पता है, अब मेथड का नाम ही सब्स्टिट्यूशन है, कुछ तो सब्स्टिट्यूशन करना पड़ेगा ना, है ना। तो क्या करेंगे फिर हम, हम यहां पे लिखेंगे सब्स्टिट्यूट। क्या सब्स्टिट्यूट करना है, सब्स्टिट्यूट इक्वेशन थ्री Substitute equation three. But कहां पे सब्सटीट्यूट करना है सर? जिसको हमने कंसिडर नहीं किया था उसमें सब्सटीट्यूट करना है। हमने तो वन को कंसिडर किया था ना पहले, तो अब ये इक्वेशन कहां पे सब्सटीट्यूट करना है? सेकंड में सब्सटीट्यूट करना है, क्योंकि बेटा ये वन और थ्री तो सेम ही है ना, इसी का पार्ट है ये, तो उसी में सब्सटीट्यूट करके क्या ही मतलब होने वाला है, है ना। तो जिसको कंसिडर नहीं किया था उसमें सब्सटीट्यूट करो। तो अब इसको हम सब्सटीट्यूट करेंगे सेकंड में, तो सेकंड में सब्सटीट्यूट करेंगे तो क्या होगा फिर? अब देखो फिर ये हो जाएगा, क्या होगा ये टू, एक्स की वैल्यू अपने पास क्या है बेटा फाइव माइनस वाई। थोड़ा ध्यान से सुनो बेटा, है ना। एक्स की जगह पे क्या पुट करेंगे फाइव माइनस वाई प्लस ये होगा बेटा three y is equal to क्या है सेवन। अब थोड़ा धीरे धीरे सॉल्व करते जाएंगे, आपको एक वैल्यू तो मिलने वाली यहां से। देखो two into five ten sir, two into minus y two y होता है sir, plus three y equal to seven. Okay, यहां तक तो एकदम क्लियर, सबको क्लियर है। आगे बढ़ते, अब क्या होगा यार, three y minus two y ये तो वाई होता है सर। ओके बेटा, अब ये टेन को भेज दो फिर राइट साइड, तो राइट साइड में भेजेंगे तो ये तो माइनस टेन हो जाएगा, तो फिर ये होगा सेवन माइनस टेन, तो y की वैल्यू आएगी बेटा थ्री। Y की वैल्यू हमें क्या मिली बेटा, थ्री मिल गई y की वैल्यू सर। अच्छा, मतलब एक वेरिएबल तो मिल गया ना, अब दूसरा फाइंड आउट करना है। एक मिल गया तो दूसरा तो आराम से मिल जाएगा, हम तो उसको ढूंढ ही लेंगे, बराबर। अब लेकिन दूसरा वेरिएबल फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करें सर? अब कुछ नहीं, सिंपल है बेटा, हम क्या करेंगे, यही वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है किसी भी एक इक्वेशन में। Out of one two and three, अपने पास तीन इक्वेशन थे, किसी भी इक्वेशन में पुट करके सब्सटीट्यूट करके आप x की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। बट हम किसी भी इक्वेशन में पुट नहीं करेंगे, हम सिर्फ थर्ड में ही करेंगे। ऐसा क्यों सर? क्योंकि इजी है ना बेटा, x ऑलरेडी लेफ्ट साइड में है तो x इक्वल टू के फॉर्म में लिखा है हमने इस इक्वेशन को, और हमें भी x की वैल्यू चाहिए, तो थर्ड में पुट करना बहुत आसान है, ठीक है। तो हम यहां पे फिर से लिखेंगे सब्सटीट्यूट, क्योंकि मेथड का नाम ही सब्सटीट्यूशन है। Substitute y equal to three in equation third, है ना, थर्ड में पुट करेंगे तो हमें मिलेगा x is equal to five minus y है, तो फाइव माइनस y, तो ये फाइव माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा x is equal to two. तो हमारा आंसर आ गया सर, है ना। X और y दोनों की भी वैल्यूज हमें मिल गए। बस इसको फाइनल आंसर में कैसे लिखेंगे अब हमें, तो therefore x comma y is equal to x की वैल्यू जो है वही पहले लिखना है, two comma three is the required solution, is the required. Is it clear to everyone कि Substitution method से हम linear equation को सॉल्व कैसे करेंगे? आई होप सबको एकदम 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 क्रिस्टल क्रिस्टल क्लियर है, है ना। अब कोई भी क्वेश्चन अगर आता है तो एटलीस्ट हम ट्राई तो कर सकते हैं, बराबर ना। भले ही हमें पूरा कॉन्फिडेंस नहीं आया होगा बट मेथड तो एकदम क्लियर है। अब हम खुद से ट्राई करेंगे तो थोड़ा बहुत गलत हो सकता है बट हम ट्राई कर सकते हैं, कॉन्फिडेंस तो आ गया सर, पक्का ना। चलो फिर एक क्वेश्चन देखते हैं तो फिर और आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब देखो सबसे पहला, पहला स्टेप क्या था, जो भी गिवन इक्वेशन है उनको नंबरिंग दे दो, इक्वेशन 1 इक्वेशन 2, ये तो क्लियर है। तो स्टार्ट करते हैं सर। चलो सबसे पहला जो इक्वेशन है मेरे पास वो है बेटा five m minus three n is equal to nineteen, और क्या बोला था, नंबर 1 इक्वेशन नंबर दे दो। सेकंड क्या है बेटा, m minus six n is equal to minus seven, equation number 2। Okay sir समझ में आया। इसके बाद क्या करना है, consider any one equation out of the two equations which is simple, है ना। आपको सिंपल कौन सा लग रहा है? मुझे तो सेकंड सिंपल लग रहा है क्योंकि यहाँ पे m का कोएफिशिएंट 1 है तो इजी हो जाएगा। तो मैं लिखूंगा फिर यहाँ पे equation 2 can be written as, equation 2 can be written as, equation 2 can be written as, कैसे लिखेंगे बेटा, इक्वेशन 2 को हमें लिखना है सर इधर m is equal to और n is equal to, but यहाँ पे आसान कौन सा है, जिसके पास कोएफिशिएंट 1 होता है वही, वही लेफ्ट साइड में रखना है आपको, आसान हो जाएगा। तो m को ही रखो, तो यहाँ पे लिखेंगे बेटा m is equal to, तो ये माइनस सेवन है और ये माइनस वाला उधर जाके क्या होगा, प्लस होगा, और इसको इक्वेशन नंबर थ्री देंगे सर। सिंपल, यहां तक क्लियर है। अब क्या करें, अब इक्वे-, अब जो मेथड है उसका नाम ही सब्स्टिट्यूशन है यार, तो फिर सब्स्टिट्यूट तो करना पड़ेगा। तो अब सब्स्टिट्यूट करेंगे, इक्वेशन नंबर 3 सब्स्टिट्यूट करेंगे, बट कौन से इक्वेशन में करना है सर, जिसको हमने कंसिडर नहीं किया था उसमें करना है। तो substitute equation 3 in equation second को तो कंसिडर किया था, तो फर्स्ट में करो ना फिर, तो फर्स्ट में सब्स्टिट्यूट करेंगे। तो अब देखो फर्स्ट इक्वेशन यहां पे है, तो क्या होगा, 5 m की जगह पे क्या आएगा बेटा, minus seven plus six N और माइनस थ्री एन, मतलब इसी को हम लिख रहे, बस m की जगह पे क्या पुट करेंगे, minus seven plus six N put करेंगे, is equals to 19। Okay boss, समझ में आया। अब ये हो जाएगा माइनस थर्टी फाइव, मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा थर्टी एन plus three n, sorry minus three n equals to nineteen. अब क्या होगा सर, अब ये हो जाएगा बेटा ट्वेंटी सेवन और इसको बुलाओ ना, कहाँ बुलाएँगे, राइट साइड में, ये तो प्लस हो जाएगा, तो nineteen plus thirty five will be fifty four. तो यहाँ से बेटा हमें एक आंसर मिलेगा और हमें एक वेरिएबल की वैल्यू मिलेगी। कौन से वेरिएबल की, हमें मिलेगी n की वैल्यू, राइट। तो यहाँ पे लिख सकते हैं फिर, तो therefore n is equals to क्या होगा, 54 डिवाइडेड बाय 27 will be 2। हो गया सर, एक वैल्यू तो हमें मिल गई, एक वैल्यू हमें, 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 हमें मिल गई। यस सर। चलो अब क्या करना है सर, दूसरी वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, n इज इक्वल टू कहां पे पुट करेंगे, इक्वेशन नंबर 3 में ही पुट करेंगे, बट किसी भी इक्वेशन में पुट करके हम वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं ना। कॉन्सेप्ट क्लियर रखो, आसान करने के लिए हम थर्ड में ही पुट करते हैं हमेशा। तो फिर से लिखेंगे फिर सब्स्टिट्यूट, सब्स्टिट्यूट n equal to 2 in equation 3, right. तो इक्वेशन 3 में पुट करेंगे तो क्या होगा, m equals to minus seven plus six और ये हो जाएगा 2। तो this is minus seven plus twelve, तो ट्वेल्व माइनस सेवन क्या होता है बेटा, 5 होता है। तो हमें m की वैल्यू भी मिल गई, बराबर, m की वैल्यू भी मिल गई और n की वैल्यू भी मिल गई। तो अब क्वेश्चन तो सॉल्व ही हो गया ना हमारा, बराबर। बट लास्ट में हमें सॉल्यूशन कैसा लिखना है बेटा, देयरफॉर एक्स वाई नहीं लिखना है अभी, एक्स को छोड़ो अभी, अब हमारा वेरिएबल एम एन है तो यहाँ पे एम एन ही लिखना है। Therefore m comma n is equals to five comma, ये भी गलत हो सकता है, एम की वैल्यू 5 है, जो पहले आया वो पहले लिखना नहीं है। सीक्वेंस देखो एम एन है तो एम फाइव है और यहाँ पे 2 है, इज द रिक्वायर्ड सॉल्यूशन। क्लियर सबको, क्लियर एकदम, ठीक है। तो five comma two is the required solution means इस इक्वेशन में m और n की जो वैल्यू है वो 5 और 2 है, m की वैल्यू 5 है और n की वैल्यू 2 है। अब तो कर सकते, अब कोई भी क्वेश्चन अगर देंगे तो आप कर सकते हैं बिल्कुल। चलो फिर से एक बार देखते हैं। अब देखो ये वाला इक्वेशन हमें, अ, ये वाले इक्वेशंस को हमें सॉल्व करना है बेटा। देखो मैं सबके हिसाब से पढ़ा रहा हूँ, मतलब कोई बहुत वीक भी स्टूडेंट होगा ना उसको भी क्लियर होगा। देखो अभी 3 एग्जांपल्स ले रहा हूँ सब्स्टिट्यूशन पे, पहला लिया, दो लिया अभी हम, हमने अभी तक, अब ये तीसरा एग्जांपल है, मतलब कुछ भी छोटा मोटा डाउट आपका बाकी रहेगा वो भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो सबसे पहले, अब आप मेरे साथ बोलते जाएँगे, सबसे पहला मेथड क्या होता है, सबसे पहला स्टेप क्या होता है, राइट, और गिव द, uh, सॉरी।
Give the numbers to the given equations. जो भी गिवन इक्वेशंस होंगे उनको आपको क्या करना है, नंबरिंग देना है। तो इसको अगर हम नंबर देंगे तो क्या होगा बेटा, three A plus five B is equal to twenty six, equation number one. Then A plus five B is equal to twenty two, equation number two. क्या बोला था मैंने अभी इसके बाद, इसके बाद वाला स्टेप है sir, consider any one of the equation which is simple for you. मेरे लिए सिंपल तो सेकंड है क्योंकि यहाँ पे कोएफिशिएंट वन है। अगर दोनों में भी कोएफिशिएंट वन नहीं होगा तो कोई भी एक इक्वेशन, कोई भी एक इक्वेशन आप कंसीडर कर सकते हैं। ऐसा जरूरी नहीं कि हर बार यहाँ पे कोएफिशिएंट वन ही होगा, यहाँ पे भी टू थ्री कुछ भी हो सकता है। तो फिर दोनों में से कोई भी ले लो, आपको जो सिंपल लग रहा है ना, आंसर आता है, टेंशन मत लो, ठीक है। अब मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ equation two can be written as, equation two can be written as, कैसे लिखेंगे इक्वेशन टू को बेटा? इक्वेशन टू को हम लिखेंगे a is equal to twenty two minus five b sir. Okay, this is equation number three. अब क्या करेंगे सर, अब हम करेंगे substitute, because the name of the method is substitution method. तो substitute, substitute equation three, substitute equation three, but कहां पे करना है, जिसको कंसिडर नहीं किया था, टू को किया था, वन में करो। इन इक्वेशन वन, वन में सब्स्टिट्यूट करेंगे तो क्या होगा बेटा, थ्री और ए की जगह पे आएगा twenty two minus five b, इसी को लिख रहे हैं वहां, plus five b is equal to छब्बीस। अब ये हो जाएगा मल्टीप्लीकेशन बाद सिक्सटी सिक्स, ये होगा फिफ्टीन, ये होगा five and this is twenty six. Five b minus fifteen b will be minus ten b, sixty six चला जाएगा राइट साइड में, तो ट्वेंटी सिक्स माइनस सिक्सटी सिक्स क्या, सॉरी हाँ ट्वेंटी सिक्स माइनस सिक्सटी सिक्स क्या होगा बेटा, माइनस फोर्टी। तो माइनस माइनस कैंसिल, तो b इक्वल टू क्या आएगा, फोर्टी बाई टेन, फोर आएगा। तो सर b की वैल्यू तो हमें मिल गई। अब क्या करना है, बस अब a की वैल्यू फाइंड आउट करो ना, दूसरा वेरिएबल जो भी है आपके पास उसकी वैल्यू फाइंड आउट करो तो आपका काम बन जाएगा, बराबर। चलो अब क्या करेंगे सर, फिर वो वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम करेंगे सब्सटीट्यूट फिर से एक बार, है ना। तो substitute, substitute b equal to four in equation third में ही करते हैं हम, बराबर, यस सर थर्ड में ही करते हैं क्योंकि आसान हो जाता है। तो थर्ड में करो तो a इक्वल टू हो जाएगा बेटा ट्वेंटी टू माइनस फाइव और b की वैल्यू क्या है अपने पास फोर है, तो ये हो जाएगा फिर twenty two minus twenty that is equal to two. तो a की वैल्यू हमें मिल गई और a की वैल्यू क्या है फिर टू, ठीक है।
This is the value of a. तो सोल्यूशन हमें मिल गया सर। सोल्यूशन क्या हो जाएगा फिर हमारा? देयरफॉर अब a और b आएँगे वेरिएबल में, a comma b is equal to a की वैल्यू टू और b की वैल्यू फोर, तो two comma four is the required solution. इसकी आदत कर दो अभी, डी है मेरा हुआ, साल भर आपको झेलना है। This is the required solution. एकदम क्लियर, सबको क्लियर हो रहा है? किसी को नींद तो नहीं आ रही भाई? हाँ, नींद आ रही तो क्वेश्चन सॉल्व कर, नींद उड़ जाएगी। चलो अब Substitution method जो है यहाँ पे हम खत्म करते हैं, और मैं कंसिडर कर रहा हूं कि Substitution method सबको एकदम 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 क्लियर है। अभी भी क्लियर नहीं है तो DPPs मिलेगा, उसको सॉल्व कर, फिर क्लियर हो जाएगा। फिर भी क्लियर नहीं है तो डाउट सेशन रहेगा, उसमें डाउट्स पूछना है, ठीक है बेटा, एकदम एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। फिर उसके बाद आगे बढ़ते बेटा, अब मेथड है एलिमिनेशन मेथड, है ना। अब एलिमिनेशन ये जो वर्ड है इसका मीनिंग तो सबको पता होगा यार, इतनी तो English आपको आती होगी। एलिमिनेशन का मतलब होता है हटाना या फिर कैंसल करना, है ना। तो एक वेरिएबल को हटाना है, वहां से हमें दो वेरिएबल्स गिवन है ना, एक वेरिएबल को हटाना है या फिर उसको कैंसल करना है, ऐसा भी बोल सकते हैं हमें ना। इसको English में ही लिखते हैं, फिर दूसरा उसका सिनोनिम क्या होगा, कैंसल करना, ठीक है। तो एलिमिनेट करना है मतलब एक वेरिएबल को कैंसिल करना है, तो दो में से एक को कैंसिल करेंगे तो एक ही बचेगा, उसकी वैल्यू तो मिल जाएगी। फिर उसकी वैल्यू अगर मिल गई तो पहले वाले की वैल्यू तो हम आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं ना, मतलब दूसरे वेरिएबल की वैल्यू फाइंड आउट करना एकदम आसान है। तो अब क्या करें सर, कौन सा एग्जांपल ले, सिंपल एग्जांपल लेते हैं। देखो x plus two y is equals to seven, एक इक्वेशन मैंने ले लिया, ओके सर। अब दूसरा इक्वेशन ले लेते बेटा, three x minus two y is equals to five. यहां पे भी आपको क्या करना है बेटा, जो भी गिवन इक्वेशन है उनको पहले नंबर दे दो, वन और टू, नंबरिंग करो पहले, सबसे पहला स्टेप ये होता है। अब क्या करना है, अब मेथड तो एलिमिनेशन है सर, तो इसमें क्या अलग है, इसमें हमें एलिमिनेट करना है, मतलब क्या करना है बेटा, कैंसिल आउट करना है। किसको कैंसिल आउट करना है, दो में से, दोनों में से किसी भी एक वेरिएबल को कैंसिल आउट करो, किसी भी एक को कर सकते हैं आप, जो सिंपल है, जो आपको लग रहा है कि इसको आसानी से कैंसिल कर सकते हैं, उसको कैंसिल करो, ठीक है। अब यहां पे मुझे अगर x को कैंसिल करना है तो उसके लिए रूल क्या बोलता है, किसी वेरिएबल को कैंसिल करना है तो उसके साथ जो नंबर लगा हुआ है वो सेम होना चाहिए। यहां पे है क्या थ्री? नहीं है, तो इसको क्या करना पड़ेगा फिर सेम करने के लिए, इसको फिर थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब यहां पे थ्री आएगा। तो बस एक को नहीं सबको करना पड़ेगा फिर, है ना।
ओके सर, अच्छा y को अगर कैंसिल करना है तो उसके साथ भी नंबर सेम होना चाहिए ना, मतलब वेरिएबल को कैंसिल करना है तो सबसे पहली कंडीशन उसके कोएफिशिएंट इक्वल होने चाहिए, ये दिमाग में बिठा लो, है ना। यहाँ पे कोएफिशिएंट इक्वल है क्या? नहीं है सर। यहाँ पे है क्या? हाँ है सर। तो फिर ऑलरेडी कोएफिशिएंट्स इक्वल है यार, तो फिर उसी को कैंसिल करो ना, आसान हो जाएगा ना, क्योंकि जिसके कोएफिशिएंट इक्वल नहीं है पहले आपको इक्वल करना पड़ेगा, उसके लिए उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो क्यों करना है भाई, ऑलरेडी यहाँ पे इक्वल है ना, तो उसी को कैंसिल करना आसान है ना, तो उसी को कैंसिल कर जिसकी कोएफिशिएंट इक्वल है, राइट। तो अब ये तो कंफर्म हो गया कि यहाँ पे मुझे y को ही कैंसिल करना है इस इक्वेशन में, इस Simultaneous equations में मुझे y को कैंसिल करना है। ये बात क्या सर, चलो वहाँ पे इक्वल है या फिर नहीं है तो हम इक्वल कर देंगे, उसके बाद क्या? उसके बाद एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि अब उनके साइन भी देखो क्या है, दोनों के साइन अपोजिट है, मतलब दोनों ऑलरेडी दुश्मन है, तो हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना है, वो दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट करने वाले हैं क्योंकि ऑलरेडी दुश्मन है, हमें कुछ भी नहीं करना है यहाँ पे, फिर अभी वो कर देंगे अपना काम, तो हमें कुछ भी नहीं करना है, मतलब हमें प्लस, यहाँ पे एकदम साइलेंट प्लस साइन दे देना, मतलब एडिशन करना है, राइट। कुछ भी नहीं मतलब क्या प्लस, जैसे अभी मैं यहाँ पे क्या लिखा फाइव, कुछ भी साइन नहीं मतलब क्या होता है प्लस होता है, ऐसा कंसिडर करो, ठीक है। तो कुछ भी नहीं करना है मतलब प्लस करना है, मतलब ऐड करना है, तो दोनों इक्वेशन को ऐड करेंगे। अब प्लस है तो यहाँ पे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला साइन पे, है ना, तो अब ये तो डायरेक्ट एक दूसरे को कैंसिल करने वाले सर, क्यों? क्योंकि ये तो एक दूसरे के दुश्मन है ना, ये दुश्मन है तो ये कैंसिल कर देंगे। अब ये थ्री एक्स प्लस एक्स क्या होता है सर, फोर एक्स होता है, ये तो चला गया, इज इक्वल्स टू ये हो जाएगा ट्वेल्व। तो यहाँ से x इक्वल टू कितना मिलेगा बेटा, थ्री मिलेगा सर, हो गया ना सिंपल। एक को एलिमिनेट कर दिया, दूसरे की वैल्यू मिल गई, y को खत्म कर दिया, x मिल गया। अब x से हम y की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, किसी भी एक इक्वेशन में पुट करो तो आपको y की वैल्यू मिल जाएगी। तो मान लो यहाँ पे मैं पुट कर रहा हूं वन में, ठीक है, तो पुट या फिर सब्सटीट्यूट बोल सकते हैं आप, x equal to three in equation one में पुट करो, वन में पुट करेंगे तो क्या आएगा, three plus two y equal to seven, तो ये थ्री उधर जाएगा तो सेवन माइनस थ्री फोर होगा, तो y इक्वल टू क्या आएगा, टू आएगा ना सर, हो गया इजी। तो एलिमिनेशन मेथड आपको क्लियर है, थोड़ा बहुत आइडिया आ गया। सबसे पहले नंबरिंग देना है, उसके बाद कोई भी एक वेरिएबल जो है जिसको कैंसिल करना है वो आप सेलेक्ट कर लो, और वो कौन से बेसिस पे करेंगे, उनके कोएफिशिएंट सेम होने चाहिए, या फिर आसानी से सेम कर सकते हैं। ऐसे देखो अभी क्वेश्चंस में देखेंगे हम, तो कोएफिशिएंट सेम होने चाहिए। उसके बाद उनका साइन देखना है, साइन अगर उनका अपोजिट है तो ऑलरेडी दुश्मन है, हमें फिर साइलेंट रहना है, कुछ भी नहीं करना है। अगर यहाँ पे साइन सेम होता तो सर।
साइन सेम है ना, मतलब हमें यहाँ पे नेगेटिव रोल लेना पड़ेगा अभी, इनके झगड़े लगाने ना, तो हमें यहाँ पे नेगेटिव रोल लेना है, मतलब हम क्या करेंगे, साइन अगर सेम है तो यहाँ पे नेगेटिव साइन, बराबर, और नेगेटिव साइन हमने अगर नेगेटिव रोल ले लिया तो हम क्या करेंगे, सबको नेगेटिव बना देंगे ना, सबका साइन चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे अगर माइनस है, ये माइनस और ये माइनस है, इसको प्लस कर देंगे, ये प्लस है, इसको माइनस कर देंगे। नेगेटिव लोगों का काम क्या होता है, दूसरों को भटकाना है, है ना, उसको उनको चेंज करना है। तो नेगेटिव साइन लगाएंगे तो सबका साइन चेंज हो जाएगा। और फिर यहां पे भी देखो, अगर मान लो यहां पे प्लस होता, सेम साइन अगर होता है तो क्या करना ये बता रहा हूं मैं, है ना। सेम साइन होता है तो हमें नेगेटिव होना पड़ेगा, यहां पे नेगेटिव लगाएंगे तो फिर ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव हो जाएगा, फिर ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन में और देखेंगे। क्लियर बेटा, एलिमिनेशन मेथड क्लियर है। अब एक्चुअल क्वेश्चन सॉल्व करते प्रैक्टिस सेट का तो और क्लियर हो जाएगा। आगे बढ़ते देखो, अब ये क्वेश्चन देखो, solve the following simultaneous equation. Exam में आपको दिया नहीं होता ऐसा कि सब्स्टिट्यूशन से करो या फिर एलिमिनेशन से करो, आपके ऊपर है, आपको जिस भी मेथड से करना है उससे कर सकते हैं, ठीक है। देखो क्या है, five x plus two y equal to minus three and x plus five y equal to four. तो सबसे पहले क्या करेंगे बेटा, इक्वेशन को सर नंबर देना है, चलो नंबर देते हैं। Five x plus two y equals to minus three है sir equation number one, and x plus five y equal to four है सर इक्वेशन नंबर टू। नंबरिंग तो दे दिया सर। एलिमिनेशन में अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, जिसको कैंसिल करना है उसको एक बार आप फाइनल कर दो, आपको किसको कैंसिल करना है। तो मैं देखता हूं यार x को कैंसिल करना होगा ना, तो मुझे यहां पे फाइव चाहिए, ठीक है, हम कर लेंगे मल्टीप्लाई करके हो जाएगा। Y को अगर कैंसिल करना है ना यार, तो ये दोनों भी नंबर अलग अलग है, एक के पास टू है, एक के पास फाइव है, तो दोनों को सेम कैसे करें, एलसीएम लेना पड़ेगा भाई, है ना। एलसीएम अगर लेना है या फिर आपको इसको फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो टू इंटू फाइव टेन हो जाएगा, और इसको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मतलब यार ये थोड़ा झमेला है, है ना, बहुत बड़ा मतलब प्रॉब्लम हो जाएगा यहाँ पे। इसको भी मल्टीप्लाई करो, इसको भी मल्टीप्लाई करो, तब जाके सेम होगा। तो क्यों ना हम इसको ही फाइव से मल्टीप्लाई कर दो एक ही इक्वेशन को, तो ये फाइव और ये फाइव हो जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ पे हमारा कंफर्म हो गया कि हम y के साथ नहीं जाने वाले, हम x को गायब करने वाले हैं, बराबर ना। क्यों? क्योंकि उसको गायब करना आसान है, उसको एलिमिनेट करना आसान है, समझ में आ रहा है। तो इसको एलिमिनेट करने के लिए अभी पहला स्टेप क्या बनेगा, हमें सेकेंड इक्वेशन को फाइव से मल्टीप्लाई करना है ताकि मुझे यहां पे फाइव मिले, बराबर। तो करो फिर मल्टीप्लाई, क्या लिखेंगे बेटा, ये एलिमिनेशन मेथड चल रहा है, मल्टीप्लाई इक्वेशन सेकेंड बाय फाइव। तो अब इसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा यहां पे बेटा, फाइव एक्स, सबको फाइव से मल्टीप्लाई, पच्चीस वाई, और यहां पे फाइव से मल्टीप्लाई तो ट्वेंटी, इक्वेशन नंबर थ्री सर।
अब हमने सेकंड को ही मल्टीप्लाई करके थर्ड लाया ना, तो सेकंड तो अब मीनिंगलेस हो गया क्योंकि उसी का फॉर्म है ये, तो इसको थोड़ी देर के लिए भूल जाओ। क्यों बता रहा हूँ सर? क्योंकि कंफ्यूजन होता है आपके दिमाग में। अभी बस फर्स्ट और थर्ड ही रहना चाहिए क्योंकि सेकंड का ही ये है थर्ड, उसकी उसी को मल्टीप्लाई करके हमने थोड़ा सा कन्वर्ट कर दिया है, राइट। तो अब फर्स्ट और थर्ड की तरफ देखो और अब हमें जिसको कैंसिल करना है उसके साइन देखो, ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, इनको तो दुश्मन बनाना है ना, इनके झगड़े लगाने, तो हमें नेगेटिव होना पड़ेगा। मतलब क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, एक इक्वेशन को दूसरे इक्वेशन से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा क्योंकि दोनों का साइन सेम है, वो तो दोस्त है, झगड़े लगाने, हम नेगेटिव हो जाएंगे, हम नेगेटिव रोल वहां पे निभाएंगे। तो अब क्या करें, अब सब्ट्रैक्शन करना है, तो सब्ट्रैक्शन में हम क्या करते हैं, बड़े में से छोटा नंबर सब्ट्रैक्ट करते हैं ना, राइट। तो अब आपको क्या करना है, अगर सब्ट्रैक्शन करना होगा तो दोनों के कोएफिशिएंट्स देखो, ये 20 है और ये माइनस थ्री है, ये बड़ा है ये छोटा है, तो मैं क्या करूंगा फिर इक्वेशन 3 माइनस इक्वेशन 1, और ये जरूरी नहीं है कि ऐसा ही करना है, आप इक्वेशन 1 माइनस इक्वेशन 3 भी कर सकते हैं, है ना, बट सिंपल बनाने के लिए मैं आपको बता रहा हूं कि जो बड़ा होता है उसमें से छोटा माइनस कर दो तो आसान हो जाए, ठीक है। देखो फिर आगे बढ़ते हैं, अब क्या करेंगे बेटा हम, इक्वेशन 3 माइनस इक्वेशन क्या करना है बेटा हमें 1 करना है सर। तो यहां पे लिख रहा हूं मैं इक्वेशन 3 माइनस इक्वेशन 1, ठीक है। इक्वेशन थर्ड माइनस इक्वेशन हमें क्या करना है, फर्स्ट करना है। तो लिखो एक बार थर्ड और फर्स्ट। तो इक्वेशन 3 पहले लिखेंगे, five x plus two y is equals to minus three, और उसके नीचे आएगा five x plus twenty five y is equals to twenty. अब हमें यहां पे क्लियर है सर कि हमें क्या करना है, माइनस, नेगेटिव रोल हमारा रहेगा यहाँ पे। तो ये माइनस और ये प्लस क्या होगा, माइनस होगा सर। ये माइनस और ये प्लस क्या होगा, माइनस होगा सर। अब तो five x five x cancel हो जाएंगे ना, क्योंकि ये माइनस है यहाँ पे, बराबर। अब हमें बस यही साइंस कंसिडर करने बेटा, ये प्लस ट्वेंटी फाइव नहीं है, ये क्या है, माइनस ट्वेंटी फाइव है। तो minus twenty five plus two y, it will be minus twenty three y. ठीक है, टू माइनस ट्वेंटी फाइव हो रहा है ना, तो ये आएगा माइनस ट्वेंटी थ्री वाई। ये थ्री माइनस ट्वेंटी है, सॉरी माइनस थ्री माइनस ट्वेंटी है, तो क्या आएगा बेटा, माइनस ट्वेंटी थ्री आएगा। दोनों साइड से minus minus cancel, twenty two twenty three cancel, तो answer will be y equals to one sir. आ गया ना आंसर। एक वेरिएबल तो मिल गया, दूसरा तो हम अभी जुगाड़ करके लाएंगे कैसे ना कैसे, है ना। अब क्या करेंगे, अब इसको सब्स्टिट्यूट करो। कहां पे सब्स्टिट्यूट करेंगे बेटा, अब इसको किसी भी एक इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करो, आंसर मिल जाएगा। Substitute अगर ये वर्ड आपको बड़ा लग रहा है तो पुट भी लिख सकते हैं, put. Substitute y equal to one in equation, किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है ना, जो भी आपको सिंपल लग रहा है, मुझे सेकंड सिंपल लग रहा है तो मैं सेकंड में पुट कर रहा हूँ, राइट। सेकंड में पुट करेंगे सर तो क्या मिलेगा, x प्लस फाइव y की जगह पे वन इक्वल टू फोर, तो x इज इक्वल टू क्या होगा, ये फाइव इंटू वन फाइव इधर भेज देंगे तो ये हो जाएगा फोर माइनस फाइव, तो x is equal to minus one and this are final answer. X equal to minus one और y इक्वल टू वन आ रहा है सर, इसको वेरीफाई करके देख सकते हैं आप। X की जगह पे आप पुट, जो भी सिंपल वहां पे पुट करो, x की जगह पे वन पुट करो, y की जगह पे क्या है, सॉरी x की जगह माइनस वन है, y की वैल्यू क्या है वन है, तो ये five into one five minus one is four, correct है। यहां पे भी चेक करके देख सकते हैं आप, आपका आंसर एकदम बराबर होगा। चलो आगे, आपको एकदम क्लियर। ओके, तो अब एलिमिनेशन मेथड भी क्लियर है, सबको क्लियर है, बट एक डरावना क्वेश्चन है, मतलब उस टाइप का क्वेश्चन अगर आता है तो बहुत सारे लोगों को थोड़ा सा डर लगता है, तो वो डर भी अभी हम भगाएंगे। क्वेश्चन देखो, है ना सर, यहाँ पे तो ये जो नंबर्स है ना, फ्रैक्शन की वजह से हमें डर लगता है, है ना। तो भाई फ्रैक्शन की वजह से अगर डर लगता है तो उसी को भगा देते हैं ना, फिर हम फ्रैक्शन को ही भगा देंगे, ठीक है। देखो अब मैं सबसे पहला इक्वेशन यहां पे लिख रहा हूं बेटा, one by three x plus y is equal to ten by three. अभी वन टू मत दो, उसको पहले हम सीधा करेंगे, जनरल फॉर्म में लाएंगे, फिर इक्वेशन नंबर वन टू देंगे, नहीं तो इक्वेशंस बहुत बढ़ते जाएंगे फिर, ठीक है। अब इसको पहले हम निपटा देंगे, इसका जो फ्रैक्शन है ना इसको गायब करेंगे। देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या दिख रहा है बेटा, थ्री दिख रहा है, और डिनोमिनेटर की वजह से ही डर लग रहा है सर, उसको हम गायब करेंगे। कैसे गायब करेंगे, उसको उसी से मल्टीप्लाई कर दो ना, गायब हो जाएगा। कैसे सर, देखो अभी multiply, multiply equation by three, three से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, मैं आपको यहां पे रफ में दिखाता हूं। वन बाई थ्री है, इसको मैंने थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, कैंसल, देखो है ना, यहाँ पे बस x बचेगा। फिर यहाँ पे y है तो y को थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो थ्री वाई आएगा। फिर ये टेन बाई थ्री है, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो गायब, बराबर ना। तो अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं इधर, तो यहाँ पे क्या आएगा, x आएगा, फिर plus three y equal to ten. बस इतना सिंपल बनेगा यार, ये तो बहुत सिंपल हो गया अभी। तो इसको हम ऐसे लिखेंगे फिर x plus three y equals to ten. लगे तो आप ये आपको अगर क्लियर नहीं होता है जल्दी तो रफ में कर सकते हैं या फिर यहां पे भी कर सकते हैं, बट थोड़ा खिचड़ी हो जाएगा, इसलिए मैंने इसको थोड़ा इधर कॉर्नर में किया, अलग से किया।
अब दे सकते हैं आप इक्वेशन नंबर वन, क्योंकि अब ये जनरल फॉर्म में आ गया ना। अब सेकंड इक्वेशन आप कंसीडर करो यहाँ पे, मतलब सेकंड इक्वेशन को लिख लो नीचे। सेकंड इक्वेशन क्या है बेटा? Two x plus one by four y is equals to eleven by four. किसका लग रहा है यहाँ पे? फोर का लग रहा है सर, तो फोर से ही मल्टीप्लाई कर दो ना। तो फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर तो गायब हो जाएगा फिर। तो यहाँ पे लिखेंगे फिर से मल्टीप्लाई इक्वेशन बाय फोर, तो फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर गायब, तो यहाँ पे टू इंटू फोर क्या होगा बेटा? एट एक्स होगा। इसका ये फोर और यहाँ पे फोर आएगा मल्टीप्लीकेशन में कैंसिल, तो क्या बचेगा वाई। ये फोर और यहाँ पे जो मल्टीप्लाई करेंगे वो कैंसिल, तो क्या बचेगा इलेवन, इक्वेशन नंबर टू। अब तो सिंपल है, अब तो डर चला गया है ना, अब तो बहुत आसान हो गया, अब तो हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब इसके बाद आपके ऊपर आपको सब्स्टिट्यूशन यूज करना है कि एलिमिनेशन करना है, अगर एग्जाम में ऐसा कुछ दिया नहीं है तो, ठीक है। तो हम तो अभी एलिमिनेशन मेथड पढ़ रहे हैं ना, तो हम तो एलिमिनेशन से ही करेंगे, राइट। तो एलिमिनेशन का पहला रूल क्या बोलता है? सबसे पहले इक्वेशन नंबर दे दो, हमने दे दिया सर। सेकंड रूल क्या बोलता है? अब देखो आपको कौन सा वेरिएबल कैंसिल करना है। मैं देखता हूं फिर इक्वेशन की तरफ, इसको कैंसिल करूं क्या? हाँ कर सकता हूं। यहाँ पे एट है तो यहाँ पे एट चलेगा, नो प्रॉब्लम। बट एक बार y को देख लेता हूं, यहाँ पे थ्री वाई, यहाँ पे y, तो यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे थ्री, तो दोनों भी सेम है अभी, है ना। आप x को भी कैंसिल कर सकते हैं, y को भी कर सकते हैं, कि इतना कुछ डिफिकल्ट नहीं है। तो अभी आप डिसाइड कर लो कि आपको कौन सा लेना है। मैं तो यहाँ पे फिर y को भी कैंसिल करूंगा, क्यों सर? क्योंकि नंबर छोटा है ना, थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बस। अगर x को कैंसिल करो तो इसको एट से करना पड़ेगा, वो भी इतना डिफिकल्ट नहीं है, बट मैं y को ही कैंसिल कर रहा हूं, ठीक है बेटा। तो y को कैंसिल करना है मतलब y के कोएफिशिएंट सेम करना है, जो कि यहां पे थ्री है तो यहां पे थ्री चाहिए, तो इक्वेशन टू को मल्टीप्लाई करना है थ्री से। तो यहां पे करेंगे अभी मल्टीप्लाई इक्वेशन टू बाय थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे इक्वेशन टू को, तो इक्वेशन टू क्या आएगा फिर देखो, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फोर होगा, twenty four x plus three y is equals to three से मल्टीप्लाई तो थर्टी थ्री, तो बन गया अपना इक्वेशन नंबर थ्री, बराबर। अब हमने टू को ही मल्टीप्लाई करके थ्री लाया था ना, तो इसको भूल जाओ। क्यों सर? अरे सेम ही तो इक्वेशन है, बस मल्टीप्लाई करके हमने इसको अलग फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। अब हम करेंगे फिर फर्स्ट और थर्ड को कंपेयर, है ना। अब जिसको कैंसिल करना है, मतलब हमें किसको कैंसिल करना था? Y को कैंसिल करना है। अरे लेकिन दोनों का साइन तो सेम है ना, हमें ही कुछ करना पड़ेगा यहाँ पे, है ना। हम ही शकुनी मामा बनेंगे फिर अब यहाँ पे, इनके झगड़े लगा देंगे। अब क्या करें फिर, झगड़े लगाने मतलब सब्ट्रैक्शन करना है, तो बड़ा वाला कोएफिशिएंट ये है, तो इक्वेशन थ्री माइनस इक्वेशन वन करना पड़ेगा, राइट। तो यहां पे करते बेटा इक्वेशन थ्री minus equation one. Clear? तो इक्वेशन थ्री को पहले लिख दो फिर। इक्वेशन थ्री क्या बेटा, twenty four x plus three y is equal to thirty three. First equation क्या है, x plus three y equals to ten. अब होगा यहाँ पे, अब यहाँ पे लड़ाई होगी तो इसके लिए फिर नेगेटिव, फिर ये भी होगा इसका साइन चेंज, यहाँ पे भी साइन चेंज, फिर ये हो जाएगा कैंसल। तो फिर twenty four x minus x will be twenty three x is equal to thirty three minus ten will be twenty three, तो x equal to one आ गया ना, ये हमारा आंसर x इक्वल टू वन आया। अब y की वैल्यू तो हम आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं सर, एक वेरिएबल मिल गया, दूसरा तो मिल ही जाएगा, वो कहाँ भाग जाएगा। देखो अभी अब क्या करेंगे, सब्सटीट्यूट या फिर आप बोल सकते हैं पुट। आपको अगर सब्सटीट्यूट पसंद नहीं है तो पुट करो, put x equals to one equation. अब किसी में भी कर सकते हैं, जो भी सिंपल लग रहा है, इधर मत जाओ बस, है ना, ये जो फ्रैक्शन वाले थे ना उसकी तरफ मत जाओ, आएगा आंसर वहां पे भी बट डिफिकल्ट होगा। यहाँ पे जाता हूं मैं वन में, ठीक है, इक्वेशन वन में पुट करते बेटा, इक्वेशन में वन में पुट करेंगे तो x प्लस थ्री वाई है वो, और x की वैल्यू तो वन है, तो one plus three y equal to ten, one को भेज दो राइट साइड में तो माइनस होगा, तो ten minus one will be nine, तो y इक्वल टू आएगा सर थ्री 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 हो गया, राइट। अब हम लिखेंगे हमारा फाइनल आंसर क्या होता है वो, तो therefore x comma y equal to one comma three is the required solution, is the required solution. खत्म, बराबर। पूरा क्वेश्चन एकदम क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए और होगा भी, आई होप आपको सबको क्लियर है, क्योंकि एकदम स्लो स्लो पढ़ा रहा हूं मैं। कितने भी वीक स्टूडेंट्स अगर होंगे आप तो आपको समझ में आएगा, आपका बेसिक एकदम हिल गया होगा तो भी आपको समझ में आएगा, ठीक है बेटा। तो बस इसको अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा है, इतने स्लो पढ़ाने के बाद भी समझ में नहीं आ रहा है, तो आप धीरे धीरे इसको थोड़ा सा स्पीड कम करके भी देख सकते हैं। जिसको लग रहा है यार बहुत ही स्लो हो रहा है, आप स्पीड बढ़ा दो ना भाई, क्या फर्क पड़ रहा है, है ना। टू एक्स में देखो, आप अगर बहुत फास्ट है तो फास्ट बन जाओ, टेक्नोलॉजी का जमाना है, बराबर। चलो आगे बढ़ते हैं। तो इस टॉपिक में अभी और मतलब इस प्रैक्टिस सेट में अभी कुछ बाकी है क्या? और एक मेथड बाकी है ना, तो वो एक मेथड जो बाकी वो क्या है, मैं उसको एस एस मेथड बोलता हूं। आपके बुक में ऐसा कहीं पे लिखा नहीं एस एस मेथड, बट ये क्वेश्चन ही कुछ ऐसे है, स्पेशल क्वेश्चन है, स्पेशल इक्वेशन है, जिसको हम एस एस मेथड से सॉल्व करेंगे, ठीक है बेटा। तो अब देखो एस एस मेथड को समझ लेते पहले ये होता क्या है। मान लो मैंने यहां पे लिखा two x यहाँ पे थ्री वाई और यहाँ पे कुछ तो भी कांस्टेंट रहेगा, उससे कुछ मतलब नहीं है। तो दूसरा इक्वेशन क्या रहेगा बेटा, three x plus two y equal to something constant over here. अब ये एस एस मेथड अप्लाई कहां पे करना है उसको समझ लेते हैं। यहां पे देखो आपको दिख रहा है कि x का जो कोएफिशिएंट है सेकंड इक्वेशन में y का है, जो यहां पे y का कोएफिशिएंट है वो सेकंड इक्वेशन में x का है। मतलब क्या हो रहा है यार यहाँ पे, इस टाइप का जब भी आपको क्वेश्चन दिखता है तब आपको एस एस मेथड ही लगाना है, सिंपल हो जाएगा, ठीक है, सिंपल, एकदम सिंपल हो जाएगा। नहीं तो आप अगर वहां पे उस क्वेश्चन को पहचानने में गलती कर गए ना तो आपको आपका बहुत सारा टाइम उसमें वेस्ट करना पड़ेगा, आंसर तो मिलेगा और बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा वो, ठीक है बेटा। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन दिखता है जहां पे यार ये कोएफिशिएंट जो है ना, x का कोएफिशिएंट y को जा रहा है, y का कोएफिशिएंट x को जा रहा है, तो इस टाइप को मैं ऐसे भी बोल सकता हूं, यहां पे इस टाइप को मैं ऐसे भी नाम दे सकता हूं, इंटरचेंज कोएफिशिएंट वाला टाइप, जहां पे कोएफिशिएंट्स क्या होते हैं बेटा, इंटरचेंज होते हैं, ठीक है, इंटरचेंज कोएफिशिएंट वाला टाइप, ठीक है। ये स्पेशल इक्वेशंस है, तो इनको सॉल्व करना है तो हमें यही मेथड यूज करना है। तो इस मेथड में हम क्या करते हैं बेटा, ए एस एस का मतलब क्या होता है सर वो तो बताओ पहले। अरे डरना नहीं बेटा, ए मतलब होता है ऐड, एस मतलब होता है सब्ट्रैक्ट, फिर से ए मतलब क्या होता है सर, फिर से ए मतलब फिर से ऐड, है ना, फिर से ए मतलब फिर से ऐड, तो फिर से एस आया सर, तो इसका मतलब क्या, फिर से सब्ट्रैक्ट नहीं, अब सब्स्टिट्यूट होगा, ठीक है, ऐड सब्ट्रैक्ट ऐड सब्स्टिट्यूट, बस इतने चार स्टेप्स आप फॉलो करेंगे ना तो इस टाइप के क्वेश्चंस का आंसर आपको मिल जाएगा एकदम आसानी से। प्रैक्टिकली देख, देखो क्वेश्चन दिख रहा है, मैं इनको एक बार लिख लेता हूं बेटा। 99x plus 101y is equals to 499 है sir, okay boss. Then 101x plus 99y equals to 501, equation number 1, equation number 2। अब देखो आपको टाइप तो समझ में आया कि ये इंटरचेंज कोएफिशिएंट वाला टाइप है सर, 99 इधर जा रहा है x के साथ है, फिर y के साथ जा रहा है, फिर यहाँ पे 101 y के साथ था तो x के साथ जा रहा है, तो सर ये तो गड़बड़ है, है ना, ये कुछ अलग क्वेश्चन दिख रहा है। और इसी टाइप के क्वेश्चन को हम बोलते हैं इंटरचेंज कोएफिशिएंट वाला टाइप, और इसको सॉल्व करना है तो कौन सा मेथड, एस एस मेथड, ठीक है। क्योंकि अब अगर आप यहाँ पे एलिमिनेशन या फिर सब्स्टिट्यूशन लगाओगे ना तो जान निकल जाएगी भाई, बहुत टाइम जाएगा ना, इसलिए नहीं करना है ऐसा, ऐसी गलती गलती से भी नहीं करनी है। तो अब क्या करेंगे सर, एस एस मेथड में क्या होता है, सबसे पहला रूल, सबसे पहली स्टेप होती है बेटा ऐड। तो एडिंग इक्वेशन 1 and equation two. सबसे पहले हम क्या करेंगे बेटा, सबसे पहले हम करेंगे ऐड, ठीक है, ऐड करेंगे। तो ऐड करेंगे तो लिख दो इसको फिर से एक बार, 99x plus 101y is equal to चार सौ नव्यानवे और one zero y, one zero one x plus ninety nine y equal to five zero one. तो इनको तो हम ऐड करेंगे, तो ऐड करेंगे तो ये तो 200 आएगा, ये भी 200 होगा और ये हो जाएगा 2000, गलत, ये हो जाएगा 1000, है ना। अब क्या करेंगे भैया, अब यहाँ पे देखो 200 200, तो इसके पास भी तो 200 निकल सकता है बाहर क्योंकि वो 1000 है, तो 200 ले लेंगे भैया कॉमन। तो यहाँ पे बचेगा x plus y equal to, इसमें से 200 अगर चले गए तो बचेंगे इसके पास 500। ए, गलत गलत गलत, ऐसे कैसे कैलकुलेशन हो रहा है, भूख लगी शायद मुझे अभी। भाई 1000 में से अगर, मतलब 1000 को हम कैसे लिख सकते हैं बेटा, जिनको क्लियर नहीं होता है उनके लिए बता रहा हूँ, बाकी लोगों को एकदम क्लियर है, वो कब का क्लियर है, है ना। 1000 मतलब क्या होता है बेटा, 200 इंटू फाइव, 1000 मतलब होता है 200, तो उसमें से 200 चला गया, क्या बचा फिर, 5 बचा ना। अब देखो बेटा, गड़बड़ कर दिया यार मैंने, <laughs> 200 इधर का है कैसे, सच में भूख लगी मेरे को अभी। बेटा इसको मैं ऐसे कर रहा हूँ, 200 इंटू फाइव कर रहा हूँ ना, ऐसे लिख दो, ठीक है। तो अब हो जाएगा बेटा 200 200 कैंसिल, तो x plus y is equal to हो जाएगा 5 और इसको देंगे हम इक्वेशन नंबर 3। फिर से एक बार बताओ, देखो यहाँ पे मैंने 200 कॉमन ले लिया, आप इधर भी इसको 200 इंटू फाइव लिख दो, फिर ये 200 200 कैंसिल हो जाता है। ऐसा अगर नहीं करना है तो ये 1000 रखो, फिर ये 200 इधर जाके डिवाइड करेगा तो 1000 बाई 200 क्या होगा, 5, वन एंड द सेम, ठीक है। तो हमें एडिशन के बाद एक नया इक्वेशन मिला, उसको हम देंगे इक्वेशन नंबर 3, करेक्ट। अब क्या करेंगे सर, अब करेंगे हम सब्ट्रैक्ट। जो भी हमने स्टेप्स डिस्कस किए थे वही तो कर रहे हैं हम। पहले ऐड करना है, फिर क्या करना है सर, फिर सब्ट्रैक्ट करना है। तो अब क्या करेंगे यहाँ पे, अब लिखेंगे सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन। कौन सा किसमें से करेंगे बेटा, यहाँ पे कोएफिशिएंट बड़ा इस, ये वाला है ना, तो हम क्या करेंगे, 1 को 2 से सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन 1 फ्रॉम 2, उल्टा भी कर सकते हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ता है। तो subtracting equation 1 from 2, from इक्वेशन टू लिख रहा हूं मैं यहाँ पे। तो सब्ट्रैक्ट करना है टू को वन से, नहीं वन को टू से, तो पहले टू को लिख दो, one zero one x plus ninety nine y equal to five zero one, then ninety nine x plus one zero one y equal to four double nine. अब सब्ट्रैक्ट करना है तो माइनस, ये माइनस और ये भी माइनस। वन जीरो वन और नाइनटी नाइन में दो का यहाँ होता है सर, ठीक है, तो यहाँ पे आएगा two x, ninety nine minus one zero one तो नेगेटिव आंसर आएगा सर, माइनस टू वाई, और इसका सब्ट्रैक्शन करेंगे तो यहाँ पे भी कितना आएगा सर, यहाँ पे भी दो का डिफरेंस है सर, तो यहाँ पे फिर से एक बार x minus y, two common, इधर टू है सर, तो x माइनस वाई क्या होगा, ये टू डिवाइडेड बाई टू तो वन आता है सर, तो इसको हम देंगे इक्वेशन नंबर फोर, बराबर। तो ए से एस मेथड का हमने एडिशन कर दिया सर, सब्ट्रैक्शन कर दिया सर, अब फिर से क्या करना है, ऐड करना है, अभी तक किया नहीं है, करेंगे अभी, बट किसको ऐड करना है, अब जो न्यू इक्वेशंस आ गए ना उनको ऐड करना है, फिर से इनको ऐड करेंगे तो आपको वही मिलेगा, है ना। ऐड हो गया ओरिजिनल इक्वेशन, सब्ट्रैक्ट भी हो गया, तो एडिशन से थर्ड इक्वेशन मिला, सब्ट्रैक्शन से फोर्थ इक्वेशन मिला, अब जो नया फिर से ऐड करना है वो थर्ड और फोर्थ को करना है, न्यू इक्वेशन को ऐड करना है, राइट। अब न्यू इक्वेशन को ऐड करेंगे तो बहुत ही सिंपल होने वाला है यार, बहुत, क्योंकि इक्वेशन ही बहुत सिंपल है। Adding equation four, third and fourth है ना, third and equation fourth, correct. तो थर्ड और फोर्थ इक्वेशन में कुछ जान ही नहीं है यार, देखो x plus y x minus, खत्म, देख के समझ में आता है, x plus y equal to five, x minus y equal to one. और हमेशा आपको ऐसे ही इक्वेशंस मिलेंगे बेटा, x plus y equal to something, x minus y equal to something, right. अब क्या करें सर, अरे यहाँ पे तो डायरेक्ट कैंसिल हो रहा है, कहाँ डायरेक्ट, वाई वाई देखो कोएफिशिएंट सेम भी है और अपोजिट भी है, तो हमें कुछ नहीं करना है यहाँ पे, प्लस कैंसिल, एक्स एक्स होगा टू एक्स और ये फाइव प्लस वन सिक्स होगा, तो x इज इक्वल टू आएगा सर, क्या आएगा सर, x इक्वल टू आएगा थ्री। तो हमें एक वैल्यू तो मिल गई ना बॉस, x की वैल्यू तो। अब बस y की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो थ्री और फोर तो बहुत सिंपल टाइप के इक्वेशंस दिख रहे हैं, है ना। तो हमने थर्ड स्टेप भी कर दिया बेटा, अभी हमने एक बार ऐड कर दिया फिर से। अब लास्ट बाकी है, क्या बाकी है अब, सब्स्टिट्यूट। क्या सब्स्टिट्यूट करना है, जो हमारा आंसर आया वो सब्स्टिट्यूट करना है किसी भी एक इक्वेशन में out of this four equations, जो सिंपल है उसमें करो लेकिन, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे कौन सा सिंपल लग रहा है, अब मैं यहाँ पे करूं फिर सब्स्टिट्यूट, सब्स्टिट्यूट यार मैं ठीक है, सब्सटीट्यूट x इक्वल टू कितना आया था बेटा 3 इन इक्वेशन, मैं कर रहा हूं थर्ड में क्योंकि मुझे थर्ड बहुत सिंपल लग रहा है। तो अब थर्ड क्या आएगा बेटा, x की वैल्यू 3, तो x प्लस y इक्वल टू क्या था वो 5 था, तो यहां से मुझे y इक्वल टू क्या मिलेगा, 5 माइनस 3 2 एंड दैट्स इट, खत्म हो गया। लास्ट में बस सेंटेंस लिख दो कि therefore x comma y is equals to 3 comma 2 is the required solution, उतना तो लिख सकते हैं ना अभी, यस। तो इस तरह से हम एस एस मेथड को अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे, राइट। और उसको अप्लाई करके हम इस टाइप के जो क्वेश्चन है, जो कि इंटरचेंज कोएफिशिएंट वाले क्वेश्चन है, उनको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है बेटा। और वो आइडेंटिफाई कैसे करना है तुरंत समझ में आता है, इंटरचेंज हो रहा है कोएफिशिएंट, राइट। और एक क्वेश्चन करते हैं इसके ऊपर, फिर अपना ये मेथड जो है वो हो जाएगा कंप्लीट। अब देखो फिर से एक बार आप फटाफट करते हैं, अब आपको एकदम क्लियर है। तो पहला इक्वेशन मैंने यहाँ पे लिख दिया सर, 49x माइनस 57y। थोड़ा केयरफुल रहना है अभी आपको, क्योंकि आपको पता है एक बार हो गया, थोड़ी स्पीड बढ़ा रहा हूं मैं। अब सेकंड क्या है बेटा, 57x माइनस 49y इज इक्वल्स टू 252। क्या करेंगे सर, सबसे पहले हम करेंगे add, add equation 1 and equation 2, ठीक है। अब ऐड करेंगे तो फिर से एक बार लिख रहा हूं, 49x माइनस 57y इज इक्वल्स टू 172, फिर आएगा 57x माइनस 49y इज इक्वल्स टू 252। एडिशन अगर करेंगे तो क्या आता है, देखो इसका एडिशन देखो कितना आता, 49, 9 7 16 कैरी 1, फिर आएगा 1 0, है ना, एक्स हो गया। अब इसका भी सेम आएगा यार, क्योंकि 49 57 और 49 57 नंबर तो सेम है ना, और दोनों माइनस माइनस है, तो एडिशन होगा तो ये भी 106 वाई आएगा। इसका एडिशन क्या होता है, 4, फिर ये 2, फिर ये कितना आएगा, 4 आएगा, राइट। अब देखो 106, 106 कॉमन ले लो, तो यहां पे बचेगा बेटा x माइनस y, दिस इज 424। अब ये 106 डिवाइड करेगा तो x माइनस y इज इक्वल टू क्या आएगा, 4 आएगा। सर कैसे किया आपने इतना डायरेक्ट, बताता हूं, इधर आओ, है ना, वहां पे हम ज्यादा खिचड़ी नहीं कर सकते। 424 था, उसको मैंने 106 से डिवाइड कर दिया। बेटा एक सिंपल लॉजिक ऑब्जर्वेशन का खेल है, 6 का ड-, 4 टाइम्स क्या होता है, 24, 1 का 4 टाइम्स क्या होता है, 400, हो गया ना मेरा आंसर। <laughs> हाँ, क्योंकि 106 का 4 टाइम्स करेंगे ना तो मुझे 424 ही मिलेगा। आपको अगर नहीं समझ में आता एग्जाम में तो आप डिवाइड करके देखना है, ठीक है। ये मुझे डायरेक्ट समझ में आया कि 100 का 4 टाइम्स 400 है सर, 6 का 4 टाइम्स 24 है, इसीलिए डायरेक्ट 4 से जाएगा। तो यहां पे डायरेक्ट 4 आया, तो इक्वेशन नंबर 3 तो मुझे मिल गया। अब क्या करें सर, पहला स्टेप तो हो गया।
हमें क्या करना था? ऐड करना था, हमने ऐड तो कर दिया सर, अब क्या करेंगे? अब करेंगे सब्ट्रैक्ट। कौन सा इक्वेशन कौन से इक्वेशन में से करना है? बड़े में से छोटा करना है, तो ये बड़ा है कोएफिशिएंट देखना है, तो इक्वेशन टू माइनस इक्वेशन वन कर रहा हूं मैं, है ना, यहाँ पे सब्ट्रैक्ट लिखना है आपको प्रॉपर। ओके, तो अब क्या होगा बेटा, अब करेंगे हम 57x minus forty nine y is equal to दो सौ बावन, और यहां पे आएगा forty nine x minus fifty seven y बराबर 172। हमें करना है सब्ट्रैक्ट, तो ये माइनस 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 होगा प्लस, ये भी माइनस। तो अब 57 माइनस 49 क्या होता है बेटा? ये तो 8 आएगा सर। अब ये प्लस 57 है और ये माइनस 49, तो 57 माइनस 49 तो प्लस आंसर आएगा, है ना, तो ये होगा प्लस इज इक्वल टू 252 में से 72 आएंगे तो ये तो जीरो आएगा, ये 8 आएगा और ये जीरो हो जाएगा। देखो बेटा यहाँ पे एक बार x माइनस वाई मिला ना आपको, तो यहाँ पे x प्लस वाई मिल रहा है, है ना। मैंने बोला था x plus y equal to something, x minus y equal to something ही मिलेगा। तो अब यहाँ पे 8 कॉमन ले सकते हैं, बिल्कुल सर, इज इक्वल टू 80, तो 80 डिवाइडेड बाय 8 क्या होगा बेटा? 10 होगा सर। इक्वेशन नंबर 4 आ गया। आहा, अब तो सिंपल हो गया ना, एडिशन से इक्वेशन 3 मिला, सब्ट्रैक्शन से इक्वेशन 4 मिला, फिर से ऐड करना है, बट किसको ऐड करना है? दो न्यू इक्वेशन जो मिले हैं उनको ही ऐड करना है। इक्वेशन 3 और 4 को ऐड करना है फिर से, तो क्या लिखेंगे बेटा? Add equation 3 and equation, correct. तो 3 और 4 को ऐड करेंगे तो x minus y equals to four और यहां पे आएगा x plus y equals to ten. तो ऐड करेंगे तो कैंसल, ये हो जाएगा टू एक्स और ये हो जाएगा 14। तो यहां से हमें x इक्वल टू क्या मिलेगा बेटा? 14 बाई टू सेवन। एक आंसर तो मिल गया सर, ठीक है। अब दूसरा आंसर तो हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं यार, किसी भी एक इक्वेशन में पुट करो, बट हम 3 और 4 में से ही 3 और 4 को ही प्रेफर करेंगे क्योंकि सिंपल है ना। तो अब मैं क्या करता हूं फिर पुट टू पुट या फिर सब्स्टिट्यूट बोलो आप, ए एस एस मेथड है तो substitute x equal to 7 in equation 4 में कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो x इक्वल टू 7 है तो 7 plus y equal to 10, तो यहां से y इक्वल टू क्या आएगा? 10 माइनस 7 3। तो हो गया ना सर हमारा answer, right. So therefore x comma y is equal to 7 comma 3 is the solution of the given simultaneous equations. Clear एकदम? तो एस एस मेथड क्लियर है। इंटरचेंज कोएफिशिएंट वाले क्वेश्चंस अगर आते तो क्लियर है देखो, बट इस टाइप के, इस टाइप पे एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं ना वो जनरली थोड़ा सा अलग आते हैं। अलग मतलब ये पूरा नहीं पूछते हैं जनरली, ऐसा भी आ सकता है, है ना। तो टाइप ऑफ क्वेश्चंस देखते हैं एग्जाम में कैसे आते हैं। देखो ये एग्जाम का क्वेश्चन है 2019 का, ठीक है। क्लियरली दिख रहा है सर, यहां पे ना 3x दिया है plus five y is equal to nine, और दूसरे में क्या है five x plus three y is equal to seven, interchange coefficient है सर, और पूछा क्या है x प्लस वाई। बट आप लोग क्या करते हो, इंटरचेंज कोएफिशिएंट है ना, दर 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 दर, दर पूरा सॉल्व कर देंगे, एक्स और वाई दोनों अलग निकालेंगे फिर प्लस करेंगे। भाई ये करना ही नहीं है। ये क्वेश्चन कभी-कभी एक मार्क के लिए भी आता है, तो क्या एक मार्क के लिए आप इतने सारे स्टेप्स करेंगे, एक्स अलग फाइंड आउट करेंगे, वाई अलग फाइंड आउट करेंगे, फिर ऐड कर देंगे? अरे नहीं भाई, एक बार इसको समझ लो। इस टाइप के मेथड में, इस टाइप के क्वेश्चन में आपको एक इक्वेशन, थर्ड और फोर्थ में एक इक्वेशन आपको x प्लस वाई के फॉर्म में मिलता है हमेशा, और एक x माइनस वाई के फॉर्म में मिलता है। अगर आपको x प्लस वाई पूछा तो बस आपको एक बार ऐड और एक बार सब्ट्रैक्ट कर, मतलब अगर आपको एक ही पूछा है x प्लस वाई या फिर x माइनस वाई, तो हो सकता है उस इक्वेशन में बस एडिशन करना होगा या फिर सब्ट्रैक्शन करना होगा, दोनों नहीं करना है। अब देखते हो डिपेंड करता है साइन कैसे है उसके। अब यहाँ पे सब प्लस है ना, सब प्लस है, तो फिर आपको बस ऐड करना है x plus y find out करने के लिए। आपको मैं ऐड करके दिखा, आप लिखेंगे एग्जाम में एडिंग इक्वेशन 1 एंड 2 पूरा लिखेंगे, ठीक है। अब देखो क्या हो रहा है, एट एक्स प्लस ये क्या हो रहा है eight y is equal to sixteen, तो एट कॉमन ले लो, तो x plus y equal to sixteen, तो x plus y equal to क्या होगा बेटा sixteen divided by eight two, and this is my final answer. कितना टाइम लगा बेटा, एक मिनट भी नहीं लगा होगा विथ एक्सप्लेनेशन, है ना। तो इतना बड़ा करने की जरूरत नहीं है यार, एक मार्क के लिए क्वेश्चन आता है। तो बस आपको क्या x प्लस वाई पूछा था, मैंने बस ऐड कर दिया, आंसर आ गया, ठीक है। अब आगे वाला क्वेश्चन देखो, x माइनस वाई पूछा है, ठीक है। X माइनस वाई पूछते हैं तो सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। बट ऐसा कंपलसरी नहीं हर बार कि x माइनस वाई अगर फाइंड आउट करना है तो सब्ट्रैक्ट ही करना पड़ेगा, कंपलसरी नहीं है। वो यहाँ पे साइन कौन से उसके ऊपर डिपेंड है, मैं आपको डेमो दिखाता हूँ। देखो अगर आप बोलते कि x माइनस वाई फाइंड आउट करना है तो सब्ट्रैक्ट ही करना पड़ता है, तो गलत है। X माइनस वाई आपको कहां से मिला है पता है, एडिशन से मिला है। देखो एडिशन किया दोनों को तब आपको x माइनस वाई मिला है। और इसके पहले वाले क्वेश्चन में जाएंगे तो x प्लस वाई आपको एडिशन से मिला है और यहाँ पे x प्लस वाई आपको सब्ट्रैक्शन से मिला है। तो जरूरी नहीं है कि x प्लस वाई हमें फाइंड आउट करना है तो ऐड ही करना पड़ेगा, वो साइन पे डिपेंड करता है। कैसे देखो यहाँ पे एक्चुअली इस क्वेश्चन में सारा प्लस था, सब कुछ प्लस है, तो x प्लस y फाइंड आउट करने के लिए प्लस ही करना पड़ेगा, x माइनस वाई के लिए माइनस ही करना पड़ेगा। बट इस क्वेश्चन में देखो ये x वाले कोएफिशिएंट प्लस है और ये माइनस है, तो ये प्लस है और माइनस है तो उल्टा होगा फिर अभी। अब अगर आपको माइनस वाला चाहिए, x माइनस वाई चाहिए तो प्लस करना पड़ेगा, x प्लस वाई चाहिए तो माइनस करना पड़ेगा। तो ये दिमाग में आप बिठाओ, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है, आपको क्वेश्चन देख के समझ में आता है डायरेक्ट। अब यहाँ पे देखो स्लाइड, हाँ, find the value of x minus y if सारा का सारा प्लस है तो आपको सब्ट्रैक्ट ही करना पड़ेगा, बराबर है। अब सब्ट्रैक्ट करने के लिए मैंने बोला था यार बड़ा वाला जो है ना उसमें से छोटा माइनस कर दो, तो आप क्या करेंगे, इसको आप प्रॉपर लिखेंगे इक्वेशन नंबर 1 2, बट मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ अभी, हाँ, क्योंकि अभी बहुत स्टेप वाइज बताया मैंने। अब देखो six x plus five y equal to seventeen और सब्ट्रैक्ट करेंगे सेकेंड वाला five x plus six y equal to thirteen, interchange coefficient दिख रहा है, सिक्स एक्स माइनस, अब ये माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस होगा, तो six x minus five x will be x, five y minus six y will be minus y is equal to seventeen minus thirteen is, हो गया मेरा आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे लिखूं मैं अभी, तो देयरफॉर बस मैंने सब्ट्रैक्ट ही कर दिया और मुझे आंसर मिल गया सर, खत्म, इजी एकदम क्लियर। तो ये एक्टिविटी देखो बेटा, complete the following activity solve the simultaneous equations. आपको आपके बोर्ड एग्जाम में एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं, आपको पता होगा। अलजेब्रा में 7 मार्क्स के आते हैं और ज्योमेट्री में भी 7 मार्क्स के आते हैं, ठीक है। तो अब देखो ये question, complete the following activity to solve the simultaneous equations. Equation first, equation second दिया है, बहुत सिंपल है। देखो एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन बहुत सिंपल होते हैं। दो इक्वेशन है, add, let's add equations, add कर दिया सर, ये दोनों हो जाएंगे cancel. Five x plus two x क्या आएगा, seven x, nine plus twelve क्या होगा, ट्वेंटी वन। फिर एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो सेवन डिवाइड में जाएगा, तो ये ट्वेंटी वन बाय सेवन, तो ट्वेंटी वन बाय सेवन क्या होगा, थ्री। तो एक्स की वैल्यू तो मुझे मिल गई, तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट थ्री लिख दूं। अब वाई की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, put x is equal to three in equation one किया इन्होंने, तो वन में ही करते हैं। एक्स की जगह पे हमने क्या पुट किया यहाँ पे, थ्री। तो अब क्या होगा, ये three y is equal to five into three fifteen उधर जाएगा तो माइनस होगा, नाइन माइनस फिफ्टीन क्या होगा, माइनस सिक्स। तो अब ये माइनस सिक्स डिवाइडेड बाय क्या होगा, थ्री, तो माइनस सिक्स बाई थ्री क्या होगा, माइनस टू। तो हमारा आंसर आ गया three comma minus two is the solution of the given simultaneous equations, right. तो इनका सोल्यूशन हमने फाइंड आउट कर दिया। बहुत सिंपल था, एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन था, और इसके बाद ये एंड है आज का, राइट। तो बेटा आज की क्लास में हमने सबसे पहले linear equation in two variable का इंट्रोडक्शन देखा है, तगड़ा इंट्रोडक्शन देखा है। किसी भी टाइप का क्वेश्चन आता है तो आप कर सकते हैं। देन उसके बाद हमने सोल्यूशन Simultaneous equation देखा था, और Simultaneous equation की जरूरत क्यों है, क्योंकि एक इक्वेशन दो वेरिएबल में अगर होगी तो उसके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस मिलते हैं। तो यूनिक सॉल्यूशन लाने के लिए हमने Simultaneous equations को कंसिडर किया था, मतलब दो इक्वेशंस को एट ए टाइम।
फिर उनको सॉल्व करने के हमने मेथड देखे, Substitution method, एलिमिनेशन मेथड, मतलब नाइन्थ स्टैंडर्ड का ही पोर्शन आज हमने रिवाइज किया है। ये दो मेथड आपको नाइन्थ स्टैंडर्ड में ही थे, दोनों में एकदम क्लियर है। उसके बाद हमने थोड़ा सा कुछ नया पढ़ा, एस एस मेथड, मतलब इंटरचेंज कोएफिशिएंट वाला क्वेश्चन आता है तो उसको एस एस मेथड से करेंगे हम। बट एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आता है जनरली, बहुत बार x plus y find out करो या फिर x minus y find out करो, तो आप क्या करेंगे, वो डिपेंड करता है इक्वेशन पे। अगर सारे साइन सेम होंगे तो x प्लस वाई के लिए ऐड ही करना पड़ेगा, अगर प्लस और माइनस होगा तो x plus y find out करने के लिए आपको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। बट पूरा नहीं करना है क्वेश्चन को, पहले पूरा पढ़ना है कि आपको पूछा क्या है। तो बोर्ड में उस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, वो भी हमने डिस्कस कर लिए। तो आई होप आपको आज का जो सेशन है बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो बेटा अभी हम मिलेंगे अपने डायरेक्ट सेकंड लेक्चर में, सेकंड पार्ट हम लेके आएंगे अपना एक्सरसाइज 1.2। तो इस टॉपिक को आपको बहुत अच्छे से रिवाइज करना है और इस सेशन के बाद आपको DPP मिलेगी, उसको भी सॉल्व करना है और उसके बाद जो कुछ भी डाउट आते हैं वो हम लाइव सेशन में डिस्कस करेंगे। तो चलो बेटा मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, बाय बाय, टेक केयर।